बॉक्स में जरूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। किस राज्य ने पत्रकारों को गोपबंधु संवादिका स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत कोरोना योद्धा घोषित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Odisha has declared journalist as frontline Covid warriors under the Gopabandhu Sambadika Swasthya Bima Yojana. तो उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, इन्होंने इस बात की घोषणा की है। आपको बता दें कि ये जो स्कीम है गोपबंधु संवादिका स्वास्थ्य बीमा योजना, ये पहले से चली आ रही है। तो इसी के अंतर्गत इस जो, जो जर्नलिस्ट हैं इनको फ्रंटलाइन कोविड वॉरियर्स घोषित किया गया है। तो इसमें दो लाख रुपए का इंश्योरेंस जर्नलिस्ट के लिए किया जाता है, पहले से ये योजना चल रही है। और फिलहाल जो उड़ीसा गवर्नमेंट करने वाली है, ये करने वाली है कि देखिए अगर कोई जर्नलिस्ट जो है, जर्नलिस्ट की अगर किसी की कोविड नाइन्टीन के दौरान अपनी ड्यूटी करते हुए निधन हो जाता है या मृत्यु हो जाती है, तो उनके जो भी परिवार वाले हैं उनको फिफ्टीन लाख रुपीस प्रोवाइड कराए जाएंगे। साथ ही फ्रेंड्स, केवल उड़ीसा ने ये ऐसा नहीं किया है, कुछ और स्टेट्स भी हैं जिन्होंने जर्नलिस्ट को फ्रंट लाइन कोविड वॉरियर्स घोषित किया है, जैसे कि वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, बिहार, मणिपुर, उत्तराखंड एंड उत्तर प्रदेश। तो फ्रंट लाइन कोविड वॉरियर्स घोषित करने का उद्देश्य ये होता है कि जो वैक्सीन लगेगी उसमें जो जर्नलिस्ट हैं उनको प्रायोरिटी बेसिस दिया जाए, उनको प्रायोरिटी दी जाए, प्राथमिकता दी जाए। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, उड़ीसा के बारे में जान लेते हैं। उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल और कैपिटल है भुवनेश्वर। अब फ्रेंड्स मैं आपको कुछ स्टैटिक जीके बताने वाला हूं जो जो उड़ीसा में स्थित हैं, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पूछे भी जाते हैं। सिमलीपाल नेशनल पार्क उड़ीसा में है, सतकोशिया टाइगर रिजर्व उड़ीसा में है, चंडका एलिफेंट सेंचुरी ये उड़ीसा में है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर जो भीतरकनिका है, यहाँ पर गहिरमाथा बीच है। तो ये किस लिए जाना जाता है? ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट नेस्टिंग साइट है for olive ridley sea turtles. देखिए ये जो ऑलिव रिडली सी टर्टल्स होते हैं तो इनकी सबसे बड़ी ये नेस्टिंग साइट है। नेस्टिंग साइट मतलब यहाँ पर देखिए जो ये रेत वगैरह होता है, जो बालू होता है, उसको ये खोदते हैं, फिर उसमें अपने जो अंडे होते हैं उनको देते हैं। तो काफ़ी संख्या में देते हैं, एक साथ ही दे देते हैं कई सारे। तो ये उनकी जो है सबसे बड़ी नेस्टिंग साइट है। क्या? गहिरमाथा बीच उड़ीसा। एग्जाम में पूछा भी गया है ये, याद रखिएगा इसको। चिल्का लेक यहाँ पर है। सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कटक में है। बीजू पटनायक एयरपोर्ट यहाँ पर है। डॉक्टर अब्दुल कलाम आइलैंड यहाँ पर है। धामरा पोर्ट यहाँ पर है। इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर यहाँ पर है। जगन्नाथ टेम्पल यहाँ पर है। साथ ही कोणार्क सन टेम्पल जिसको उन्नीस सौ चौरासी में यूने-, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था, ये भी उड़ीसा में है। तो इन सभी को आप नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
सीमा सड़क संगठन बी आर ओ, बी आर ओ ने 7 मई 2021 को अपना 61वां स्थापना दिवस मनाया। आपको बताना है कि जो सीमा सड़क संगठन है इसके महानिदेशक कौन है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Rajiv Chaudhary is the director general of border roads organisation. तो 7 मई 2021 को 61वां रेजिंग डे इन्होंने बनाया है। आपको बता दें कि 7 मई 1960 को इसकी स्थापना हुई थी बी आर ओ की। हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। और हाल ही में बी आर ओ दो कारणों से चर्चा में रहा है। पहला तो ये है कि भूटान में जो इसका प्रोजेक्ट दंतक है इसने अपने 60 साल पूरे कर लिए हैं। 24 अप्रैल 1961 से ये चलाया जा रहा है। ठीक है, जो भी आपका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या फिर रोड्स वगैरह का जो कार्य होता है प्रोजेक्ट दंतक के तहत बी आर ओ ने भूटान में किया है। साथ ही फ्रेंड्स बी आर ओ ने पहली बार किसी वुमेन ऑफिसर को, जिनका नाम वैशाली एस हिवासे है, तो इनको जो भारत चाइना बॉर्डर है तो यहाँ पर जो हाई एल्टीट्यूड एरिया है तो यहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन कंपनी इसका जिम्मा इन्हें सौंपा है। तो इस प्रोजेक्ट को ये टेक ओवर करेंगी वैशाली एस हिवासे। भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान आई I R R के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option A. R M Sundaram has been appointed as the director of Indian Institute of Rice Research. तो इनका नाम है डॉक्टर रमन मीनाक्षी सुंदरम। इनको Indian Institute of Rice Research जो कि हैदराबाद तेलंगाना में है, इसके डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा Indian Institute of Rice Research की बात कर रहे हैं और नेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का है कटक उड़ीसा में, जो कि हम पहले भी पढ़ा है हमने इसी वीडियो में पहले पढ़ा है हमने अभी। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहाँ पर है? ये है लॉस बेनोस फिलीपींस में। तो ये तीनों इंस्टीट्यूट आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। किस खेल महासंघ ने चेकमेट कोविड पहल की शुरुआत की है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option B. So All India Chess Federation launched Checkmate Covid initiative. इस इनिशिएटिव को 5 time world champion Vishwanath Anand और Asian game gold medallist Koneru Humpy इन दोनों के द्वारा लॉन्च किया गया है। और किसकी तरफ से है ये? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन द्वारा ये लिया गया एक इनिशिएटिव है। तो इसमें जो भी स्टाफ मेंबर हैं या प्लेयर्स हैं जो भी चेस से जुड़े हुए हैं, तो उनको अगर वो कोविड इफेक्टेड, अफेक्टेड हो जाते हैं तो उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस और मेडिकल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी। फ्रेंड्स विश्वनाथ आनंद को तो आप जानते ही हैं, कोनेरू हम्पी याद रखना, पूछ लेते हैं कि कोनेरू हम्पी किस खेल से संबंधित हैं, तो चेस से ये संबंधित हैं। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन की बात करें तो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर संजय कपूर और हेडक्वार्टर्स है चेन्नई तमिलनाडु में।
निम्नलिखित में से किसने कोव एट पोर्टल लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So NITI Aayog has launched CoV aid portal. जान लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, आपको पता होगा कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड बाहर जो दूसरे देश हैं वो भी अपनी सहायता भारत को प्रदान कर रहे हैं। तो जो भी बाहर से जो भी एड आ रही है, जो भी हेल्प आ रही है, तो उसको ऑनलाइन ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है, आने से लेकर और डिस्ट्रीब्यूशन तक किस किस को जा रहा है, ये सभी ट्रैक किया जा सकता है कोव एड पोर्टल पे। इसको नीति आयोग द्वारा सेटअप किया गया है। साथ ही जो इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी है, तो इसको जिम्मेदारी दी गई है, जो भी बाहर से डोनेशन आ रही है या फिर हेल्प आ रही है तो उसको जो है उस पर नज़र ये रखेगा, ठीक है, उस पर उसकी जिम्मेदारी इसको दी गई है। और H L L life care ये जो है ये एक कस्टम्स एजेंट के रूप में कार्य कर रही है, जो भी कस्टम्स या फिर रेगुलेटरी क्लियरेंसेस जो चाहिए होते हैं इन सभी एड्स के लिए, तो उसका जिम्मा दिया गया है H L L life care को। नीति आयोग की बात करें तो इसके चेयरमैन या चेयरपर्सन आप कह सकते हैं नरेंद्र मोदी हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग के वाइस चेयरपर्सन या चेयरमैन राजीव कुमार हैं। और याद रखिएगा, जो नीति आयोग के वाइस चेयरमैन या चेयरमैन होते हैं ये कैबिनेट मिनिस्टर की रैंक के होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा इनको प्राप्त होता है। नीति आयोग के सीईओ हैं अमित अमिताभ कांत और 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी, प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किया था। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो world migratory bird day is celebrated on the second Saturday of May and October. जानते हैं इसके बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है। देखिए, तो जैसा कि आपको बताया कि साल में दो बार ही मनाया जाता है, तो मई और अक्टूबर का जो सेकंड सैटरडे होता है उस दिन मनाया जाता है। तो साल 2021 में ये 8 मई को मनाया जा रहा है, यानी आज के दिन, और 9 अक्टूबर को मनाया जाएगा। अच्छा, और इसका थीम क्या है इस साल? Sing fly soar like a bird. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 8 से 9 मई, इन 8 मई को शुरू होगा और 9 मई को जो है ये ख़त्म हो जाएगा, मतलब जो इवेंट होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। किस डे के? Time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the second world war. तो ये दिन भी मनाया जाता है 8 मई को, ये याद रखिएगा। तो दोनों मैंने आपको एक साथ लिख दिया ताकि आपको याद करने में जो है आसानी रहे। एक तो वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 8 मई को मनाया जाता है, और जो आपका ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर से रिलेटेड है ये भी 8 मई को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। महिंद्रा समूह किस देश में मोबिलिटी प्रोडक्ट्स के लिए एक उन्नत डिजाइन केंद्र स्थापित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Mahindra group will set up an advanced design centre for mobility products in United Kingdom.
और इस सेंटर का नाम आप कह सकते हैं Mahindra advanced design Europe MADE, इस तरह की फैसिलिटी यहाँ पर लॉन्च करेगा। महिंद्रा ग्रुप की बात करें तो एमडी एंड सीईओ हैं अनीश शाह, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है आनंद जी महिंद्रा, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। साथ ही हाल ही में महिंद्रा ग्रुप ने ऑक्सीजन ऑन व्हील्स इनिशिएटिव इसको लॉन्च किया है महाराष्ट्र में। याद रखिएगा oxygen on wheels. Fitch Solutions के अनुसार भारत की जीडीपी 2021-22 में कितने प्रतिशत से बढ़ेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So as per the Fitch Solutions, India's GDP to grow by 9.5% in 2021-22। साथ ही फ्रेंड्स इन्होंने ये कहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो फिस्कल डिफिसिट टारगेट है, ठीक है, जीडीपी का कितना परसेंट रहना चाहिए, तो वो जो है 8.3% रहेगा फिस्कल ईयर 22 में, ठीक है, ऐसा इनका मानना है। और लेकिन जो गवर्नमेंट ने इस बार अपने लेकिन जो गवर्नमेंट ने अपने अपना तय किया हुआ है, गवर्नमेंट ने ये तय किया हुआ है कि फिस्कल ईयर 22 में जो हमारा जो हमारा ये डिफिसिट रहने वाली है, डिफिसिट मतलब देखो जितना आपने एक्सपेंड जितना आप एक्सपेंड कर रहे हैं और जितना आप कमा रहे हैं, तो उन दोनों का जो बीच का जो डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं डिफिसिट, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है कि टोटल जीडीपी का 6.8% रहे फिस्कल ईयर 22 में, लेकिन फिच सॉल्यूशन कह रहा है कि 8.3% रहेगा। और फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं हाल ही के जो प्रेडिक्शंस हैं इनको आप नोट कर सकते हैं, गोल्डमैन सैक्स और इन सभी के जितने भी हैं इन सभी के अनुमान यहाँ पर पूरी लिस्ट दी गई है। आगे देखते हैं, भारत, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने किस शहर में पहली बार त्रिपक्षीय विदेश मंत्री वार्ता की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, लंदन में। तो देखिए ये जो ट्राइलेटर मीटिंग रही है फॉरेन जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर होते हैं, तो भारत की ओर से डॉक्टर एस जयशंकर ने इसमें पार्टिसिपेट किया और इसी के साथ उनके जो काउंटर पार्ट्स रहे हैं फ्रांस से और ऑस्ट्रेलिया से, इन दोनों ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो कहाँ पर हुआ है? लंदन में हुआ है। क्यों हुआ है लंदन में? क्योंकि लंदन में जो है जी सेवन फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग चल रही है, तो उसी की साइडलाइंस में यानी उसी में से समय निकाल कर इन लोगों ने अपनी एक बैठक की है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन हो गए, एक तो ये कि जी सेवन फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग कहाँ हुई? लंदन में हुई है। और ये कहाँ पर हुई है आपकी meeting? India France Australia trilateral ministry dialogue, ये भी लंदन में हुआ है। आपको बता दें कि पहली बार जो India France Australia foreign secretaries trilateral dialogue ये 9 सितंबर 2020 में हुआ था। बैंकिंग एस्पिरेंट्स के लिए तो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जो जो सिविल सर्विसेज टाइप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और हमारे व्यूवर्स हैं तो उनके लिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
अमेजॉन अनबाउंड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Brad Stone is the author of the book titled Amazon Unbound. तो पूरा नाम है Amazon Unbound, Jeff Bezos and the invention of a global empire. इसको लिखा है ब्रैड स्टोन ने। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इस साल के अंत तक जो अमेजॉन के सीईओ पद से इस्तीफा दे देंगे जेफ बेजोस और नए सीईओ हैं Andy Jassy. Global prime residential index में किस शहर को प्रथम स्थान मिला है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, शेंजेन। ये चाइना का शहर है, तो इसको पहला स्थान मिला है ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में। जानते हैं इसके बारे में। अच्छा, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है पहले ही जान लीजिए कि London based property consultant company है एक, नाइट फ्रैंक, इसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। तो इसमें जो न्यू दिल्ली है इसको बत्तीसवें नंबर पर रखा गया है, मुंबई को छत्तीसवें नंबर पर रखा गया है और बेंगलुरु को चालीसवें नंबर पर रखा गया है। तो इसमें केवल फर्स्ट क्वार्टर की बात की गई है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वार्टर की इसमें बात की गई है 2021 की। क्वार्टर मतलब जनवरी फरवरी मार्च, ये फर्स्ट क्वार्टर होता है। फिर अप्रैल मई जून, ये सेकंड क्वार्टर होता है। जुलाई अगस्त सितंबर, ये तीसरा क्वार्टर होता है। फिर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ये फोर्थ क्वार्टर होता है, ठीक है। तो इस तरह से जो पहला क्वार्टर आया है जनवरी फरवरी मार्च, इस क्वार्टर के हिसाब से इन्होंने रैंकिंग यहाँ पर दी है। तो बेसिकली क्या है कि उस तरह की सिटीज़ बताई हैं जो कि मोस्ट डिज़ायरेबल हो, यानी जिनमें रहने की लोगों की चाह हो, लेकिन वो मोस्ट एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ भी हों। तो इस तरह की बेसिस पर सिटीज़ को यहाँ पर रैंक किया गया है। 2021 के लिए Arlene Pash global vision award से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Geeta Mittal has been honoured with the Arlene Pash Global Vision Award for 2021। Geeta Mittal आपको बता दें कि जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट की फर्स्ट वुमन चीफ जस्टिस रह चुकी हैं और इन्हें जो है इस अवार्ड के लिए सम्मानित किया गया है। केवल ये अकेली नहीं सम्मानित की गई हैं, इनके साथ एक और को भी सम्मानित किया गया है। ये है मैक्सिको की मार्गेरिटा लूना रेमोस। अच्छा, आपको बता दें कि करंटली जो जस्टिस मित्तल हैं, गीता मित्तल हैं, ये ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट्स काउंसिल इसकी चेयरपर्सन है। उस पारसी क्रिकेटर का नाम बताइए जिसे विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के लिए भारतीय क्रिकेट टीम में स्टैंड बाय खिलाड़ी के रूप में चुना गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So friends, Arzan Nagwaswalla, तो ये तेईस साल के लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर हैं गुजरात से और इनको वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल जो कि इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच होने वाली है इंग्लैंड में, इसके लिए स्टैंड बाय खिलाड़ी के रूप में चुना चुना गया है। स्टैंड बाय यानी कि अगर ज़रूरत पड़ेगी तब इनको खिलाया जाएगा।
अच्छा, आगे जानते हैं तो फ्रेंड्स ये फर्स्ट पारसी क्रिकेटर हैं जो कि इंडियन मेंस टीम में शामिल किए गए हैं। कब से? 1975 के बाद से, क्योंकि 1975 में फारूक इंजीनियर ये लास्ट बार अपना टेस्ट मैच खेले थे, तो छियालीस बार, छियालीस साल बाद इस तरह से हो रहा है कि कोई Parsi cricketer Indian men's team में खेल रहा है या फिर इंक्लूड किया गया है। अच्छा, 1975 में अगर हम बात करें, माफ़ कीजिएगा, अगर हम 1993 की बात करें तो इंडियन वीमेंस टीम में भी खेली थी पारसी, इनका नाम है डायना एडुलजी। तो ये भी पारसी प्लेयर थी और ये उन्नीस सौ तिरानवे में इन्होंने लास्ट मैच खेला था। ठीक है, अभी भी हैं ये, पर रिटायर हो चुकी हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए इनके अलावा और कौन-कौन से स्टैंड बाय प्लेयर्स इंक्लूड किए गए हैं टीम में। अभिमन्यु ईश्वरन ये उत्तराखंड से हैं और बंगाल के लिए खेलते हैं, आवेश खान और प्रसिद्ध कृष्णा। साथ ही आपको बता दिया जैसे मैंने आपको वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप ये साउथम्पटन इंग्लैंड में खेली जाएगी 18 से 22 जून के बीच में, इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच। आगे बढ़ते हैं। वी कल्याणम जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस लीडर के पूर्व निजी सचिव थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. V Kalyanam who passed away recently was the former personal secretary of Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी जी के ये फॉर्मर पर्सनल सेक्रेटरी थे और इनकी 99 उम्र में इनकी मृत्यु हो गई है। और इनका जन्म शिमला में हुआ था और 1943 से 48 के बीच में ये गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी रहे थे। और आपको बता दें जब गांधी जी को जब एसेसिनेट किया गया था तब ये बिल्कुल उन्हीं के समीप ही खड़े थे और इन्होंने सबको अचंभे में तब डाल दिया था जब इन्होंने ये कहा कि गांधी जी को जब गोली लगी तो उन्होंने हे राम का शब्द नहीं बोला था, तो इनका ये कहना था। बाद में फिर जब इस पर कंट्रोवर्सी हुई तो इन्होंने कहा कि मेरा कहने का मतलब ये था कि मैंने नहीं सुना या मुझको सुनाई नहीं दिया, क्योंकि इतना वहाँ पर शोर शराबा हो गया था कि मैं सुन नहीं पाया। उसके बाद इन्होंने ये क्लैरिफिकेशन दी। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने कोविड प्रबंधन सेल स्थापित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Indian Army has set up a Covid management cell. देखिए क्यों किया है, आपको मालूम होगा कोविड की वजह से जो भी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं या यूनियन टेरिटरीज़ की जो, जो भी वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो उनके द्वारा अगर हेल्प मांगी जाए तो तुरंत इंडियन आर्मी उनकी सहायता कर सके, अपना स्टाफ और लॉजिस्टिक सपोर्ट जो है प्रोवाइड करा सके, इसलिए ये कोविड मैनेजमेंट सेल इन्होंने स्थापित की है।
आईओसी, ओएनजीसी, गेल अन्य तेल सार्वजनिक उपक्रम किस धार्मिक स्थल के पुनर्विकास के लिए 100 करोड़ रुपए का योगदान देंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So IOC, ONGC, GAIL other oil PSUs pledge rupees hundred crore for redevelopment of Badrinath Dham. तो बद्रीनाथ धाम उत्तराखंड में है, आपको मालूम ही होगा। तो इसके लिए 100 करोड़ रुपीस ये लोग कंट्रीब्यूट करेंगे इसके रीडेवलपमेंट और कंस्ट्रक्शन के लिए। अगर हम बात करें ministry of petroleum and natural gas की, तो ये हैं धर्मेंद्र प्रधान, इसके हेड हैं। निम्नलिखित में से किसने एंटी कोविड दवा टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज, जिसे टू डी जी आप कह सकते हैं, विकसित की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So DRDO has developed an anti covid drug two deoxy D glucose. जानते हैं इसके बारे में। देखिए, डॉक्टर रेड्डीज लैब हैदराबाद के सहयोग से रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ की प्रयोगशाला institute of nuclear medicine and allied sciences, इसने एक कोरोना की दवा विकसित की है जिसका नाम है टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज या टू डी जी आप इसको बोल सकते हैं। तो इस दवा के आपात इस्तेमाल के लिए drug controller general of India ने इसको मंजूरी दे दी है। और आपको बता दें, ये एक शैशे में पाउडर के रूप में ये दवा आती है जिसे पानी में घोलकर लिया जा सकता है। बात करें डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ के चेयरमैन हैं जी सतीश रेड्डी। उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। हाल ही में 25वीं बार माउंट एवरेस्ट पर किसने चढ़ाई की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो ये की है कामी रीता शेरपा ने। ये दो ऑप्शन फ्रेंड्स ये गलती से यहाँ पर लिखे गए हैं। तो कामी रीता शेरपा आपके लिए केवल ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो नाम बताया गया है कामी रीता शेरपा। जानते हैं इसके बारे में। तो नेपाल नेपाल के हैं ये कामी रीता शेरपा। तो इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर 25वीं बार चढ़ाई की है और इन्होंने अपना ही ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और सबसे पहले ये उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने चढ़ाई की थी और तब से लगभग हर साल ये इस काम को कर ही रहे हैं। माउंट एवरेस्ट की बात करें फ्रेंड्स, तो नेपाल में इसको कहा जाता है सागरमाथा और तिब्बत में इसको बोला जाता है कोमोलंगमा। तो दोनों ही नाम इंपॉर्टेंट हैं, आप याद रखिएगा, माउंट एवरेस्ट के ही नाम है ये। अच्छा, और इसकी जो आप अगर हम बात करें इसकी आ, कितनी ऊंचाई है, तो अट्ठाईस तो अट्ठासी सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर, ठीक है। ये दोबारा रीस्केल की गई है चाइना और नेपाल के द्वारा, तो ये आप याद रखिएगा eight eight four eight point eight six metre ये है इसकी हाइट।
और जो तेंजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी, ये फ्रेंड्स पहले ऑफिशियली जिनको कहा गया है कि सबसे पहले जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतेह की थी 1953 में, ठीक है, ऑफिशियली इन दोनों ने किया था, ये आप याद रखिएगा। साथ ही उन्नीस सौ चौरासी में 1984 में बछेंद्री पाल ये फर्स्ट इंडियन वुमन बनी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर जो है चढ़ाई की। और संतोष यादव ये फर्स्ट वुमन है जिन्होंने कि दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की, एक बार उन्नीस सौ बयानवे में, एक बार उन्नीस सौ तिरानवे में, 1992 में और 1993 में। भारत और यूरोपीय निवेश बैंक ने किस शहर में मेट्रो रेल परियोजना के लिए 150 मिलियन यूरो की दूसरी किस्त के लिए वित्त अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So India and European Investment Bank signed the finance contract for second tranche of euro 150 million for metro rail project in Pune. तो पुणे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए ये दूसरी जो किस्त है इसके लिए हस्ताक्षर किए गए हैं। तो कितने की होगी ये? 150 मिलियन यूरो की ये किस्त रहने वाली है। आपको बता दें कि इससे पहले जो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है ये 600 मिलियन यूरो का फंड अप्रूव कर चुका है पुणे मेट्रो रेल के लिए, और इससे पहले 200 मिलियन यूरो का जो पहली किस्त है ये भी ये दे चुका है। और साथ ही फ्रेंड्स ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने इसी के साथ ऐड ही कर दिया है अलग MCQ बनाने के बदले, ताकि आपको एक साथ ही ये याद हो जाए। जो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है इसने भारत को डोनेशन देने की बात कही है, कितनी? ये टू लाख फिफ्टी थाउजेंड यूरो की डोनेशन ये भारत को देगा कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के चलते। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की अगर हम बात करें तो हेडक्वार्टर्स लग्जमबर्ग में है और इसके प्रेसिडेंट है वर्नर होयर। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के अनुसार 2007-8 की तुलना में 2020-21 में पल्स उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option B. As per the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, pulse production increased by 65% in 2020-21 in comparison to 2007-8। इस तरह के क्वेश्चंस फ्रेंड काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि देखिए इस तरह की न्यूज़ पीआईबी कवर करता है, वहीं से मैंने ये न्यूज़ ली है और एग्जाम में भी पूछ ले जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन, तो फिर हमको लगता है कि कोई आइडिया नहीं रहता कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया है। ठीक है, नहीं पूछा जाएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर पूछा गया तो आपको मार्क्स ज़रूर देगा। तो इस तरह के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। तो जैसे कि मैंने बता दिया है कि पल्स प्रोडक्शन यानी जो दाल होती हैं उनका उत्पादन पैंसठ प्रतिशत बढ़ा है, ऐसा कहा है Ministry of Agriculture and Farmers Welfare ने। किससे कंपैरिजन किया है? 2007-8 की तुलना में 2020-21 में पैंसठ प्रतिशत का उत्पादन बढ़ा है।
साथ ही आपको बता दें कि जो अब आने वाला खरीफ सीजन है 2021 का, तो इसमें ये लोग बयासी करोड़ रुपए तक के जो सीड्स हैं उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। और देखिए अब जब बात हो रही है एग्रीकल्चर की, सीजन की बात हो रही है खरीफ की, तो आपको जल्दी से मैं रिवाइज करा देता हूँ। देखिए रबी सीजन जो होता है इसको स्प्रिंग सीजन बोलते हैं। रबी का मतलब होता है अरेबिक में स्प्रिंग। तो इसमें जो है अक्टूबर से दिसंबर के बीच बोया जाता है और हार्वेस्ट कब किया जाता है? अप्रैल से जून के बीच में। कौन कौन सी क्रॉप होती है? Wheat, barley, oats, linseed, peas, gram और मस्टर्ड। इसी तरह खरीफ की अगर हम बात करें तो इसको बोलते हैं ऑटम। तो अरेबिक में इसका मतलब होता है ऑटम। तो ये जो है मानसून, देखिए जब जिस राज्य में मानसून आता है तो तभी से इसकी शुरुआत हो जाती है और इसको हार्वेस्ट किया जाता है सितंबर से अक्टूबर के बीच में। कौन कौन सी क्रॉप्स आती है? पैडी, मेज़, ज्वार, बाजरा, तूर, मूंग, उड़द, शोरगुम, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट एंड सोयाबीन। और अब आप देखिए अब है जायद सीजन। तो जायद सीजन कब आता है? रबी और खरीफ सीजन के बीच में। तो छोटा सा सीजन होता है मार्च और जून का, तो इसमें जायद सीजन आता है। इसमें कौन कौन सी होती है? Watermelon, muskmelon, cucumber, vegetables and fodder crops. तो ये सभी आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। शेष नारायण सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे एक प्रसिद्ध क्या थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Shesh Narayan Singh who passed away recently was a veteran journalist. आपने देखा भी होगा डिबेट में इनको शामिल होते हुए, और निष्पक्ष बात किया करते थे, काफ़ी सफाई थी इनकी बातचीत में। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे ये 8 मई को फ्रेंड्स मनाया जाता है। जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए इस बार इसका थीम रहा है टुगेदर वी आर अनस्टॉपेबल. 2021 का ये थीम रहा है। और क्यों मनाया जाता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे 8 मई को? क्योंकि देखिए जो International Committee of the Red Cross ICRC, तो इसके जो फाउंडर रहे हैं एन हेनरी डुनेंट, तो इनका बर्थडे इस दिन होता है अट्ठा जो 8 मई 1888 को इनका जन्म हुआ था, तो उसी उपलक्ष्य में ये दिन मनाया जाता है। तो जो ये पर्सन थे हेनरी, इनको 1901 में नोबेल पीस प्राइज़ मिला था। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि इनको कब मिला था, याद रखिएगा इस फैक्ट को। अच्छा, और जो International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies है, इसकी स्थापना 1919 में हुई थी पेरिस में, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद। और ये भी याद रखिएगा कि रेड क्रॉस इसका हेडक्वार्टर्स वॉशिंगटन डीसी में है।
विश्व थैलेसीमिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो world thalassemia day is observed on eighth of May. जान लेते हैं इसके बारे में। पहले तो ये जान लीजिए इस बार इसका थीम क्या है, addressing health inequalities across the global thalassemia community. अच्छा, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है कि जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर है। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है इनमें से कौन सा जेनेटिक है कौन सा नहीं है। ठीक है, डिजीज़ दे दी जाती है तो पूछ लिया जाता है कौन सी इसमें से जेनेटिक नहीं है या कौन सी जेनेटिक है। तो याद रखिएगा ये एक जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर है। ओके, जेनेटिक मतलब जो जनरेशन बाय जनरेशन चलती रहती हो, पास होती रहती हो, इस तरह से। इसमें क्या होता है, जो हीमोग्लोबिन काउंट है आपका वो रिड्यूस होता है, जिसकी वजह से जो रेड ब्लड सेल्स है उस पर सही प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ये आप याद रखिएगा, हीमोग्लोबिन जो है इसमें काफ़ी कम हो जाता है, का जो लेवल होता है, जो इसकी काउंट होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। मानस बिहारी वर्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया, इनका क्या पेशा था या किस पेशे से ये जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। सो जो मानस बिहारी वर्मा हैं ये एरोनॉटिकल साइंटिस्ट रहे हैं। जान लेते हैं इनके बारे में। तो देखिए इन्होंने जो है इन किस लिए फेमस है, जो आपका ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है तेजस, इसके डेवलपमेंट में इन्होंने काफ़ी अहम रोल अदा किया है। और जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं ए पी जे अब्दुल कलाम, उनके काफ़ी क्लोज एसोसिएट थे ये, और इनको 2018 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। ये आप याद रखिएगा कि पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका था इन्हें। शूटर दादी चंद्रो तोमर जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य से थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So shooter Chandro Tomar, जिन्हें जिन्हें कि शूटर दादी के नाम से कहा जाता था, तो इनकी जो है कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु हो गई है। कहाँ से थे ये? उत्तर प्रदेश के बागपत डिस्ट्रिक्ट से थी ये। और इन्होंने फ्रेंड्स 60 प्लस एज में कई सारे नेशनल कॉम्पिटिशन्स जीते स्पोर्ट्स में, ये आप याद रखिएगा। और इन पर एक मूवी बेस्ड भी है, सांड की आंख। स्वामी अध्यात्मानंद जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो Swami Adhyatmanand ji who passed away recently was a yoga guru, तो काफ़ी प्रसिद्ध योगा गुरु थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इनकी इनके जो इनका स्वर्गवास हुआ है इस पर शोक व्यक्त किया है। पर्वतधारा योजना के तहत किस राज्य में वन तालाबों का निर्माण किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. Under the Parvatdhara scheme forest ponds are being constructed in Himachal Pradesh.
देखिए, ग्राउंड वाटर की कमी जैसी समस्याओं को हल करने और वर्षा जल के संरक्षण के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार फॉरेस्ट पॉन्ड्स का निर्माण करेगी। 20 करोड़ रुपए के बजट से वाटर सोर्सेज को रिजुनेट किया जाएगा, यानी फिर से उन्हें चालू स्थिति में लाया जाएगा। अब जानते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर और शिमला यहाँ की कैपिटल है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क, ये दोनों ही नेशनल पार्क हिमाचल प्रदेश में है। साथ ही Churdhar wildlife sanctuary, Dhauladhar wildlife sanctuary, Kanwar wildlife sanctuary, Chandratal wildlife sanctuary, ये सभी हिमाचल प्रदेश में है और आपके स्टैटिक जीके के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि महाराणा प्रताप सागर, जिसे कि पोंग रिजर्वायर भी कहते हैं या फिर पोंग डैम लेक भी कहते हैं, ये एक रामसर वेटलैंड है और ब्यास रिवर पर स्थित है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि रेणुका वेटलैंड, ये भी एक रामसर वेटलैंड है और हिमाचल में है। साथ ही ये इंडिया का स्मॉलेस्ट रामसर वेटलैंड है और भारत का लार्जेस्ट रामसर साइट कौन सी है, यानी रामसर वेटलैंड है सुंदरबंस, जो कि भारत के वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में है। चंद्रताल, ये भी रामसर वेटलैंड है और हिमाचल प्रदेश में है। साथ ही अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश से जो जीआई टैग प्रोडक्ट्स हैं तो इनमें कुल्लू शॉल, कांगड़ा टी, चंबा रुमाल, किन्नौरी शॉल, कांगड़ा पेंटिंग्स, हिमाचली काला जीरा और हिमाचली चुल्ली ऑयल, ये सभी इसमें जो है लिस्टेड हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 8 जुलाई 2008 को यूनेस्को ने कालका शिमला रेलवेज को mountain railways of India world heritage site की लिस्ट में ऐड किया था। और फ्रेंड्स ये भी आप याद रखिएगा, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन 1100 ये किस स्टेट से संबंधित है? हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने छात्रों और अभिभावकों के लिए Dost for life mobile application launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So CBSE launched Dost for life mobile app for students and parents. CBSE का मतलब है central board of secondary education. तो देखिए सीबीएसई ने छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए CBSE Dost for life app launch किया है। ये ऐप कक्षा 9 से 12 तक के छात्रों के लिए उपलब्ध है ताकि उन्हें मानसिक स्वास्थ्य को ठीक रखने में मदद मिल सके। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि सीबीएसई के चेयरपर्सन है मनोज आहूजा। किस राज्य में मियाँ का बाड़ा स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option C. So in Rajasthan Mian ka Bada station has been renamed as Mahesh Nagar. साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये जानना चाहिए कि अगर कोई भी स्टेट अपने यहाँ कोई विलेज हो या टाउन हो या कोई सिटी हो या रेलवे स्टेशन हो, अगर इसका नाम बदलना चाहता है तो ये प्रपोजल होम मिनिस्ट्री को भेजा जाता है, जो सेंट्रल होम मिनिस्ट्री है उसको भेजा जाता है। उसके बाद जो होम मिनिस्ट्री है ये अप्रूव करती है, ठीक है, जो भी बाकी की सेंट्रल एजेंसीज हैं उनसे डिस्कस करने के बाद इस प्रपोजल को अप्रूव करती हैं, तब स्टेट गवर्नमेंट इस तरह से बदल सकता है।
आगे बढ़ते हैं। कितने करोड़ तक के ऋण वाले व्यक्तिगत और छोटे व्यवसाय रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत योग्य होंगे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो individuals and small businesses with loans of up to 25 crore shall be eligible under the resolution framework 2.0। बात हो रही है आरबीआई की, जो आरबीआई ने यहाँ पर अभी हाल ही में अनाउंस किया था। अब देखते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कोरोना महामारी से त्रस्त व्यक्तिगत कर्जदाता और छोटे कारोबारियों को एक बार फिर से लोन रिस्ट्रक्चरिंग यानी कर्ज पुनर्गठन की सुविधा दी है। तो इसके तहत 25 करोड़ रुपए तक के लोन का पुनर्गठन यानी रिस्ट्रक्चरिंग किया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, पहले आप ये जानिए कि रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। इसको पढ़ते हैं, ये कटिंग मैंने ली है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर से। देखिए, जब कोई व्यक्ति या कंपनी लोन लेती है तो तय अवधि में बैंक को ब्याज सहित चुकाना होता है। लेकिन अगर कोई विषम आर्थिक स्थिति या आपदा आ जाती है, जैसे कि फ़िलहाल आई हुई है, और लोन चुकाना मुश्किल हो जाता है क्योंकि आपकी पे कट हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में आरबीआई लोन रिस्ट्रक्चरिंग की सुविधा देती है। मान लीजिए आपने 60 महीने के लिए कोई लोन लिया था, अब रिस्ट्रक्चरिंग के सुविधा के तहत 60 की जगह आप पैंसठ या 70 महीने तक आपको चुकाने का मौका मिलता है। अब देखिए, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ। रिस्ट्रक्चरिंग देखिए तीन तरह से हो सकती है। पहले तो ये जो आपने इंटरेस्ट आपने नहीं भरा है उस इंटरेस्ट को ऐड करके आपके लोन अमाउंट को बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, आपने इंटरेस्ट नहीं दिया तो उस इंटरेस्ट को आपके लोन में ही ऐड कर दिया जाएगा और आपकी लोन की अमाउंट बढ़ जाएगी। दूसरा ये है कि आपकी ईएमआई जो है वो घटा दी जाए, लेकिन जो टेन्योर है वो बढ़ा दिया जाए। और तीसरा तरीका क्या होता है, मॉरेटोरियम पीरियड इसमें दिया जाता है, यानी आपने आपको ईएमआई नहीं भरनी है लेकिन जो इंटरेस्ट है वो एक्यूमुलेट होता रहता है, जिसे फाइनली आपको बाद में भरना जरूर पड़ता है। तो इस तीन तरह से रिस्ट्रक्चरिंग की जा सकती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया तो फिर से एक दो बार सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, प्ले स्पीड आप स्लो करके तब सुन सकते हैं। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये जो री जो लोन रिकास्ट ये स्कीम जो आरबीआई ने अब कही है, इससे पहले फ्रेंड्स ये पिछले साल भी चली थी, ठीक है, और अब ये इसलिए 2.0 लिखा है क्योंकि इस बार फिर से आरबीआई इसमें कुछ चेंजेस के साथ आया है। तो आपको इसमें ये जानना चाहिए कि जो भी इसकी सुविधा लेना चाहते हैं तो 30 सितंबर 2021 तक ले सकते हैं, और बैंक को इस 30 सितंबर के बाद भी 90 दिन का टाइम मिलेगा कि वो इसको इम्प्लीमेंट करें इस स्कीम को। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि देखिए 25 करोड़ की लिमिट है, ठीक है, जिनके लोन है 25 करोड़ तक के उनको ये सुविधा मिलेगी। साथ ही आपका जो लोन है वो 31 मार्च 2021 तक स्टैंडर्ड लोन होना चाहिए। तो स्टैंडर्ड लोन का मतलब क्या है, आप यहाँ से देखिए, Standard loans are those that are being regularly serviced, although loans continue to remain standard up to 19 days of delay, beyond which it becomes substandard और अ बैड लोन। देखिए इस तरह का लोन, मान लीजिए आपने लोन लिया है और आपकी उसकी किस्त भी बिल्कुल सही टाइम पर दे रहे हैं, लेकिन अब आपको जो है तीन महीने हो गए यानी 90 डेज हो गए हैं कि आपने जो है उसका सुचारू रूप से सही रूप से आप अपना लोन नहीं भर पा रहे हैं, तो 90 डेज तक भी आपका लोन स्टैंडर्ड लोन रहेगा, लेकिन उसके बाद आपका लोन सब स्टैंडर्ड बन जाएगा या फिर बैड लोन बन जाएगा। तो जिनके भी 31 मार्च तक लोन स्टैंडर्ड लोन है, ठीक है, तो उनके लिए ये सुविधा दी गई है। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश की साइनोफार्म वैक्सीन को आपातकालीन स्वीकृति दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So China's Sinopharm vaccine has been given emergency approval by the W H O. और इसमें आपको ये जानना चाहिए कि अब ये जो है पहली नॉन वेस्टर्न कंट्री द्वारा बनी गई पहली कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बन गई है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है। यानी नॉन वेस्टर्न कंट्री मतलब जिसे यूरोप की, यूरोप या फिर जो और भी इधर की जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने डेवलप नहीं किया है, ये तो एशिया का हो गया है ना, तो एशिया ने इसको विकसित किया है, तो डब्ल्यू एच ओ ने इसको अप्रूव कर दिया है। तो ये पहली वैक्सीन बन गई है जो कि नॉन वेस्टर्न कंट्री द्वारा डेवलप की गई है और जिसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा अप्रूव किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स ये इस तरह की पहली वैक्सीन है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है, क्योंकि चाइना की आज तक भी कोई भी वैक्सीन इन्फेक्शियस डिजीज़ के लिए डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव नहीं की है, ठीक है। तो ये पहली वैक्सीन बन गई है, ये भी आप याद रखिएगा। और इसी के साथ डब्ल्यू एच ओ ने देखिए पहले भी कई सारी वैक्सीन जो है अप्रूव कर दी है, जैसे कि फाइज़र बायो एनटेक के द्वारा निर्मित जो है, एस्ट्राजेनेका द्वारा जो है, जॉनसन एंड जॉनसन और मॉडर्ना द्वारा जो भी बनाई गई है, इनको भी अप्रूव कर चुकी है। T H D C I L के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसने संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Vijay Goel has assumed the additional charge of chairman and managing director of T H D C I L. तो एडिशनल चार्ज इन्होंने यहाँ पर संभाला है। तो T H D C India limited ये एक जो है मिनी रत्न पी एस यू है। और आपको पता होगा ये जो टिहरी डैम का आपने नाम सुना होगा, उत्तराखंड में है, टिहरी जगह पर है। तो ये भारत में जो है टॉलेस्ट डैम है, ये आपको जानना चाहिए। तो इसको यही ऑपरेट करती है। और टी एच डी सी की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स ऋषिकेश उत्तराखंड में है और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है एन टी पी सी लिमिटेड, ठीक है। तो ये एन टी पी सी लिमिटेड की हॉली ओन्ड कंपनी है। भारतीय मूल के किस इम्यूनोलॉजिस्ट को प्रतिष्ठित नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के लिए चुना गया है? सो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी।
सो शंकर घोष जो कि इंडियन ओरिजिन इम्यूनोलॉजिस्ट हैं, has been elected to the prestigious National Academy of Sciences. तो फ्रेंड्स ओरिजिनल रिसर्च में इनके जो जो अचीवमेंट्स हैं और इनका जो कंट्रीब्यूशन है उसके लिए नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेज ने इन्हें 120 लोगों में शामिल किया है। और जो नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस है ये एक नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन है जो कि जो यहाँ के प्रेसिडेंट रहे हैं अब्राहम लिंकन, ठीक है, उनके साइन द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। मुंबई में जन्मे या जन्मी किस शिक्षाविद ने शेख जायद बुक पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Mumbai born academician doctor Tahera Qutubuddin won the Sheikh Zayed book award. देखिए तो ये जो हैं, जो डॉक्टर ताहिरा हैं, ये यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में अरेबिक लिटरेचर की प्रोफेसर हैं और इन्हें जो है शेख जायद बुक अवार्ड मिला है, जिसे कि आप अरब वर्ल्ड का नोबेल प्राइज़ कहते हैं। और किस बुक के लिए मिला है? Arabic oration art and function, ये इनकी बुक है, इसके लिए इन्हें ये प्राइज़ मिला है। फ्रेंड्स अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक भी करते रहा कीजिए। मे फ्लावर 400 क्या है? तो सही आंसर होगा option B. So Mayflower 400 ये एक फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है और इसको किसने बनाया है? प्रोमेयर, ये एक मैरीन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसने आईबीएम के साथ मिलकर इसको डेवलप किया है। क्या है ये? वर्ल्ड की फर्स्ट इंटेलिजेंट शिप और ये फर्स्ट अनमैंड वेसल है जो कि अटलांटिक ओशियन में नेविगेट करेगा। ठीक है, तो इसमें कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है, अनमैंड है ये वेसल। और आपको बता दें इसका काम क्या होगा, ये एक्वेटिक एनिमल्स जो समुद्र में रहते हैं उनको ट्रैक करेगी, साथ ही जो वाटर में प्लास्टिक वगैरह का जो कचरा रहता है उसको देखेगी और जो मैरीन पोल्यूशन है उस सभी का डेटा ये जुटाएगी। किस video sharing social networking platform ने शोजी चेवास को नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So TikTok, which is a famous video sharing social networking platform, has appointed Suzy Chevas as the new chief executive officer. जानते हैं इनके बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी ये है कि ये सिंगापुर के हैं। ठीक है, यूएस के यूएस के साथ जो विवाद हो रहा है तो उसके तहत ही आप समझ सकते हैं कि इन्होंने सिंगापुर के इन व्यक्ति को ये अपॉइंट किया है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया है। और ठीक है, और आपको बता दें कि इसमें और क्या जान सकते हैं हम इसमें, हाँ ये जान सकते हैं कि जो टिकटॉक है इसको चाइना में बोलते हैं डोइन, इस नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, बाकी कंट्रीज़ में तो टिकटॉक के नाम से जाना जाता है। और इसकी जो पेरेंट कंट्री है, जो इसकी ओनर है, ये है बाइट डांस। तो चाइना में इसका हेडक्वार्टर्स है ठीक है, बीजिंग में, ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने चेस्ट एक्सरे में कोविड का पता लगाने के लिए एटी मैन ए आई नामक एक ए आई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उपकरण विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So DRDO has developed an AI tool named AT Man AI for COVID detection in chest X-rays. तो चेस्ट एक्सरे जो है इस तरह का एक पता किया है जिससे कि कोविड नाइन्टीन डिजीज़ का पता चल जाएगा। तो इस तरह की ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिदम इन्होंने डेवलप किया है जिसका नाम है एटी मैन ए आई। और किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ का जो centre for artificial intelligence and robotics, इसने किया है। कभी-कभी फ्रेंड्स ऑप्शंस में इस तरह से भी आ सकते हैं कि डीआरडीओ ना दिया गया हो, केवल ये नाम दिया गया हो। इस तरह की चार पांच लैब जो डीआरडीओ की आपकी ऑप्शन में दी जा सकती हैं, तो उसमें आपको ये याद रखना होगा। ठीक है friends, centre for artificial intelligence and robotics इसने किया है। डीआरडीओ की बात करें तो चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। फाउंडेड कब स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में, और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड में विलय के बाद किस बैंक को आरबीआई अधिनियम की दूसरी अनुसूची से आरबीआई द्वारा बाहर रखा गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Lakshmi Vilas Bank has been excluded by the Reserve Bank of India from the second schedule of the RBI Act after it was merged with DBS Bank India Limited. देखिए, पिछले साल 27 नवंबर को लक्ष्मी विलास बैंक का डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड में विलय हो गया था। इसी के साथ अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लक्ष्मी विलास बैंक को आरबीआई एक्ट के सेकंड शेड्यूल से बाहर रख दिया है। आपको बता दें, आरबीआई एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल के तहत जो भी बैंक आते हैं उन्हें शेड्यूल्ड बैंक कहा जाता है और इनमें जो है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स और शेड्यूल्ड कोऑपरेटिव बैंक्स ये शामिल रहते हैं। देखिए, इस तरह से है भारत में बैंक्स का स्ट्रक्चर। तो बैंक्स इन इंडिया, देखिए कमर्शियल बैंक आते हैं, कमर्शियल बैंक के अंदर पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, प्राइवेट सेक्टर होते हैं, रीजनल रूरल बैंक होते हैं और फॉरेन बैंक्स होते हैं। इसी तरह से ये आ गया आपके पास कोऑपरेटिव बैंक्स, तो इसमें अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं और रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, साथ ही स्मॉल फाइनेंस बैंक और पेमेंट्स बैंक होते हैं। बात करते हैं इस क्वेश्चन की। देखिए, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, आपको मालूम होगा कि ओबीसी और United Bank of India, Andhra Bank, Corporation Bank, Allahabad Bank, Syndicate Bank, ठीक है, तो इनका भी विलय हो गया था। तो इसी के कारण इनको भी पिछले साल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जब अनाउंस किया था तो इसी के साथ इन बैंक्स को भी जो है ये सेकंड शेड्यूल से बाहर रख दिया गया था, क्योंकि अब जो बैंकिंग ऑपरेशन होता है वो जो इनका पेरेंट बैंक है जिनमें इनका विलय हुआ है उसके नाम से होता है, तो इसलिए इन, इनको जो है शेड्यूल सेकंड बैंक से बाहर कर दिया जाता है। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये डीबीएस बैंक है इसको सेफेस्ट बैंक इन एशिया इसका टाइटल दिया गया है ग्लोबल फाइनेंस के द्वारा, ठीक है, 2009 से 2020 तक। डीबीएस बैंक, डीबीएस बैंक के बारे में आप जान लीजिए कि इसका हेडक्वार्टर सिंगापुर में है और जो ये डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड है ये इसकी सब्सिडरी है इंडिया में और इसके सीईओ हैं Piyush Gupta. Spanish Grand Prix किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Lewis Hamilton won Spanish Grand Prix. Friend, जो ये वर्ड है ये फ्रेंच वर्ड होता है, तो इसमें लास्ट में डी साइलेंट होता है और प्रिक्स में लास्ट में एक्स साइलेंट होता है, तो इसलिए इसको जो सही इसका प्रोनाउंसिएशन है वो है ग्रां प्री। खैर आगे बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो लुइस हैमिल्टन ने स्पेनिश ग्रां प्री 2021 जीता है। आपको बता दें कि ये एक ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं और मर्सिडीज़ के लिए जो है फार्मूला वन रेस में कम्पीट करते हैं। अच्छा, ये अभी हुए हैं 2021 में, ये वाले जो ग्रां प्री हुए हैं ये अभी हुए हैं। पोर्चुगीज ग्रां प्री 2021 ये भी लुइस हैमिल्टन ने जीता है। एमिलिया रोमैग्ना जीपी 2021 ये मैक्स वर्स्टैपन ने जीता है। मैक्स वर्स्टैपन जो है ये बेल्जियम के हैं। और बहरीन जीपी 2021 ये जीता है लुइस हैमिल्टन ने। तो इनको आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। किस खिलाड़ी को 2021 Laureus sportsman of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Rafael Nadal has been honoured with the 2021 Laureus sportsman of the year award. तो राफेल नडाल जो हैं ये स्पेन के हैं और फ्रेंड्स ये ये आप पॉइंट याद रखना, इनको किंग ऑफ क्ले के नाम से जाना जाता है। एसएससी और और भी मान लीजिए आप और भी जो एग्ज़ाम होते हैं, वनडे एग्ज़ाम जो होते हैं, कई बार देखा गया है, क्वेश्चन पूछा गया है कि किस टेनिस खिलाड़ी को किंग ऑफ क्ले के नाम से जाना जाता है, तो आंसर होगा इसमें Rafael Nadal. King of clay मतलब इस तरह की जो टेनिस कोर्ट बने होते हैं जो क्ले की बनी होते हैं, जैसे कि जो स्टोन होता है या फिर ब्रिक्स होते हैं, इनको क्रश करके बना होता है, इस तरह से होता है फ्रेंड्स ये। तो इसके इस पे सबसे ज़्यादा टाइटल जो हैं इन्हें महारत हासिल है, क्योंकि इनका बचपन से लेकर अब तक जब से इन्होंने टेनिस खेलना शुरू किया तो इसी तरह की कोर्ट पर ये खेलना शुरू किया है। नब्बे से ज़्यादा मैचेस इन्होंने टाइटल इस क्ले कोर्ट पर इन्होंने जीते हैं, इसलिए इनको बोला जाता है किंग ऑफ क्ले। साथ ही ये स्पेन के हैं, आप इनको याद रखिएगा। और फ्रेंच ओपन भी इस बार का इन्होंने ही जीता था। और और फ्रेंड्स आप ये दो खिलाड़ी हैं, एक तो राफेल नडाल, एक रोजर फेडरर, तो एक दूसरे के काफ़ी सालों से चीर प्रतिद्वंदी रहे हैं, काफ़ी टक्कर का मुकाबला होता है। और साथ ही साथ आप देखोगे तो कि दोनों में रेस्पेक्ट भी एक दूसरे के लिए काफ़ी ज़्यादा है। तो जो स्पोर्ट्समैन की जो एक स्पिरिट होती है ना, वो आप इन दोनों में देख सकते हैं। जब एक मैच हार जाता है, एक जीत जाता है, मान लीजिए राफेल नडाल जीत गए और रोजर रोजर फेडरर हार गए, तो उसके बाद अगर आप जो पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन होती है उसमें आप देखेंगे कि इत, इतनी तारीफ़ ये दूसरे व्यक्ति कर देते हैं, ये रोजर फेडरर ही कर देते हैं और रोजर फेडरर इनकी कर देते हैं कि आदमी को ऐसा लगता है कि मैं ही जीता हूँ। तो ये एक स्पोर्ट्समैन की एक स्पिरिट होती है। तो इन दोनों में जो है ये काफ़ी देखने के मिलती है, काफ़ी अच्छे इंसान भी हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। किस खिलाड़ी को 2021 Laureus sports woman of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Naomi Osaka has been honoured with the 2021 Laureus sports woman of the year award. तो इन्होंने लास्ट ईयर यूएस ओपन जीता है और ये जापान की है फ्रेंड्स, ये आप याद रखिएगा। और ये पूरी लिस्ट है जो भी लॉरियस अवार्ड विनर्स हैं, इसकी पूरी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। तो sportsman of the year आपको बता दिया है, स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर आपको बता दिया है, world team of the year award मिला है बेयर्न मुनीश को, और world breakthrough of the year मिला है पैट्रिक मेहोम्स को, world comeback of the year मिला है मैक्स पैरट को, स्पोर्ट फॉर गुड अवार्ड मिला है kick for more by Kickfair को, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है बिली जीन किंग को, athlete advocate of the year award ये मिला है लुइस हैमिल्टन को, जिनकी हमने अभी बात की है पहले क्वेश्चन में। स्पोर्टिंग इंस्पिरेशन अवार्ड ये मिला है मोहम्मद सलाह को, और sporting moment of the year award ये है क्रिस निकी। आगे बढ़ते हैं। नियामक समीक्षा प्राधिकरण 2.0 की सहायता के लिए आरबीआई द्वारा गठित सलाहकार समूह का प्रमुख कौन होगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So S Janaki Raman will head the advisory group that has been constituted by the RBI to assist the second regulatory review authority RRA 2.0। समझेंगे इस क्वेश्चन को कि क्या कहना चाहते हैं। देखिए, पहले तो आप ये जान लीजिए जो ये एस जानकी रमन है ये एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और आरबीआई ने एक एडवाइजरी ग्रुप बनाया है। इससे पहले आरबीआई ने रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी 2.0 इसका गठन किया था। तो ये जो इन्होंने अथॉरिटी बनाई है आरबीआई ने, तो इसको असिस्ट करने के लिए, इसको अपनी सजेशंस देने के लिए, अपनी एडवाइस देने के लिए फिर से एक ग्रुप बनाया है। तो उसकी बात की जा रही है, उसको हेड करेंगे एस जानकी रमन। अच्छा, अब बात करते हैं फ्रेंड्स इस क्वेश्चन की। देखिए, जो रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी 2.0 जो आरबीआई ने बनाई थे, तो ये जो है एक साल के लिए जो है काम करेगी। 1 मई 2021 से इसकी शुरुआत होगी। इसको हमने MCQ फॉर्मेट में भी किया हुआ है। अब इसके बारे में जानते हैं।
तो आपको ये जानना चाहिए कि जो ये रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी बनाई गई है, इसको जो हेड करेंगे ये करेंगे एम राजेश्वर राव। तो दो हो गए, एक तो एम राजेश्वर राव तो इसको हेड करेंगे, और एस जानकी रमन किसको हेड करेंगे, जो इसको असिस्ट करने के लिए ग्रुप बनाया गया है, ये इसको हेड करेंगे। देखिए रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, देखिए आरबी आरबीआई जिन जिन एंटिटीज़ को रेगुलेट करती है, ठीक है, उनको सुपरवाइज करती है, तो कुछ नियम बनाए होते हैं, कुछ आ, कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं कि आप इन सबको फॉलो कीजिए। तो आरबीआई चाहती है कि जो भी हमने नियम बनाए हुए हैं या फिर इंस्ट्रक्शंस बनाए हुए हैं, ठीक है, जो भी रेगुलेशंस हमने बनाए हुए हैं, तो उनको किस तरह से, जो रूल्स बनाए हुए हैं उनको किस तरह से हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है, ताकि उनको मानने में के लिए, उनको कंप्लाई करने के लिए जो एंटिटीज़ हैं उनको ज़्यादा मुश्किल ना हो। तो इसकी रिव्यू किया जाएगा, तब देखा जाएगा कि अच्छा यहाँ पर हम इसको सरल बना सकते हैं। तो इस बारे में है ये। और इससे पहले 1999 में आरबीआई ने इस तरह की एक रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी को सेटअप किया था। इसके बाद कई सारे चेंजेस हुए और ये जो प्रोसेस है पूरा कि किस तरह से हम आरबीआई के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके उनको अपनाएं, ये काफ़ी सिंप्लीफाई हो गया था। किस बैंक ने ग्राम स्तरीय उद्यमियों के लिए ईवा नाम से एक चैट बॉक्स चैटबॉट लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So HDFC Bank has launched a chatbot called Eva for village level entrepreneurs. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए वैसे तो ये वाला जो चैट बॉक्स है ईवा, ये HDFC bank ने पहले से पहले से लॉन्च किया हुआ है, ठीक है, ये अभी का लॉन्च किया हुआ नहीं है। इस क्वेश्चन में नया ये है कि इसने अब ये कॉमन सर्विस सेंटर्स का जो डिजिटल सेवा पोर्टल है इस पर इसको अपने इस जो बोट है इसको लॉन्च किया है। किस लिए? जो विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जो यहाँ के विलेज लेवल पर जो उद्यमी होते हैं, ठीक है, वो जो है HDFC bank की सर्विसेज से अवगत हो सकें। HDFC bank के क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं, क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाती हैं, तो ये सभी वो जान सके, इसलिए ये chat box common service centres के डिजिटल सेवा पोर्टल पर उपलब्ध कराया गया है। HDFC bank की बात करें तो MD and CEO है शशिधर जगदीशन, हेडक्वार्टर्स है मुंबई महाराष्ट्र में। अब जान लेते हैं जनवरी 2021 से अब तक के HDFC bank से जुड़े हुए Current Affairs. तो HDFC bank ने जो है 21 सोशल सेक्टर स्टार्टअप्स को स्मार्टअप ग्रांट्स प्रोवाइड कराया है। याद रखना स्मार्टअप ग्रांट्स किससे रिलेटेड है? HDFC bank से। HDFC bank को इंडिया का बेस्ट SME bank चुना गया है, किसके द्वारा? एशिया मनी के द्वारा। HDFC bank ने मुंह बंद रखो कैंपेन इसको लॉन्च किया हुआ है। HDFC bank ने स्मार्टअप उन्नति इसको लॉन्च किया है। देखिए यहाँ पर स्मार्टअप उन्नति, यहाँ पर है स्मार्टअप ग्रांट, तो याद रखिएगा स्मार्टअप मतलब HDFC bank. आगे देखें, इस HDFC bank और रेड FM ने मिलकर टैलेंटेड अनलॉक्ड इस प्रोग्राम को जो है किया था। साथ ही HDFC bank की एक ब्रांच है असम के नागांव में, तो इसको नाबार्ड का एक अवार्ड मिला है best performance in micro finance इस कैटेगरी के लिए।
निम्नलिखित में से किसने इमोला अधिग्रहण निगम द्वारा इनग्राम माइक्रो इंक के 100% शेयर होल्डिंग और पूर्ण नियंत्रण के अधिग्रहण को मंजूरी दी है? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। हालांकि इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, केवल ये जानना है कि किसने किसका अधिग्रहण किया है और किसने मंजूरी दी है, पर ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए काफ़ी क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर होगा option B. So Competition Commission of India has approved acquisition of 100% share holding and sole control of Ingram Micro Inc by Imola Acquisition Corporation. जानते हैं इसके बारे में। देखिए, इनग्राम माइक्रो इंक है तो इसका 100% इसको एक्वायर कर लिया है इमोला एक्विजिशन कॉरपोरेशन ने। जो ये इमोला एक्विजिशन कॉरपोरेशन है ये प्लेटिनम इक्विटी ग्रुप की एक इनकॉर्पोरेटेड एंटिटी है, यानी कि इसी का एक मेंबर है या सदस्य आप कह सकते हैं। और जो ये प्लेटिनम इक्विटी ग्रुप है ये एक इस तरह की एजेंसी है जो कि मर्जर, एक्विजिशन इन सभी कार्यों को जो है देखती है, इसमें अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कराती है। अच्छा, साथ ही जो ये इनग्राम माइक्रो है जिसका एक्विजिशन किया गया है ये एक IT company है और इसका हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। जान लेते हैं फ्रेंड्स कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, इसका मतलब इसको संविधान द्वारा नहीं बनाया गया है, इसको एक्ट द्वारा बनाया गया है। किस एक्ट द्वारा? कंपटीशन एक्ट 2002 के द्वारा। और 14 अक्टूबर 2003 को इसकी स्थापना की गई थी। हालांकि ये फुली फंक्शनल कब से हुई? मई 2009 से। साथ ही फ्रेंड्स जो ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं और 6 मेंबर्स होते हैं, ठीक है, और इनको सबको सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया जाता है। चेयरपर्सन की बात करें तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के फिलहाल जो चेयरपर्सन है ये हैं अशोक कुमार गुप्ता। इसका क्या काम क्या होता है friends competition commission of India का? देखिए, इसका काम होता है कि जो है प्रतिस्पर्धा बनी रहे बाजार में, किसी की मोनोपोली ना हो और कस्टमर्स को उचित दाम पर प्रोडक्ट मिले और प्रतिस्पर्धा मिले, यानी कि कस्टमर्स के पास कई सारी चॉइसेस हों, तो ये जो है ये सुनिश्चित करता है और उचित रेट पर मिले, ठीक है। पी एम राम, रामचंद्रन जिनका हाल ही में निधन हो गया, निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option C. P M Ramachandran who passed away recently was related to Indian Air Force. कैसे रिलेटेड थे? तो ये vice chief of air staff रहे हैं। इनका नाम है पलमदई मुथुस्वामी रामचंद्रन। तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको बता दें 1955 में इन्हें फाइटर पायलट के रूप में कमीशन किया गया था और लिबरेशन ऑफ गोवा, जो गोवा को लिबरेट करने का जो भारत का जो प्रयास रहा था उसमें 1961 में इन्होंने पार्टिसिपेट भी किया था।
किस आईआईटी ने ग्रामीण परिवर्तन प्राकृतिक से सांस्कृतिक तक विषय पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So IIT Kharagpur organised the international conference on rural transformation from natural to culture. तो अगर स्पेसिफिकली बात करें तो आईआईटी खड़गपुर का जो इंस्टीट्यूट है ये centre for rural development and innovative sustainable technology, तो इसने इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस रही है तो इसलिए ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। द बेंच नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So the bench पुस्तक लिखी है मेगन मार्कल ने। ये अभी रिलीज़ नहीं हुई है, जून 2021 में रिलीज़ होने वाली है। तो इसमें जो है आपको पता होगा कि ये मेगन मार्कल कौन है, ये डचेस ऑफ ससेक्स हैं। ससेक्स जो है ये इंग्लैंड में एक काउंटी है तो उसी के नाम पर है, ये एक टाइटल है डचेस ऑफ ससेक्स। तो इनके जो हस्बैंड हैं प्रिंस हैरी, तो इनके साथ जब जब इनका ये जब इनका फर्स्ट चाइल्ड हुआ तो तब इन्होंने एक सॉन्ग इनको डेडिकेट किया था अपने हस्बैंड को फादर्स डे पर, तो उसी से संबंधित ये पुस्तक है। आगे बढ़ते हैं। भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So national technology day in India is celebrated every year on May 11। तो किस लिए मनाया जाता है? इंजीनियर्स और साइंटिस्ट की जो अचीवमेंट्स रही हैं, जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है भारत में, उसको कमेमोरेट करने के लिए। इस बार इसका थीम क्या है 2021 में? Science and technology for a sustainable future. अच्छा, क्या क्या कुछ रिवाइज कर लेते हैं थोड़ा सा, क्या क्या हमारे जो इंजीनियर्स और साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन रहा है। देखिए 1998 में भारत ने जो न्यूक्लियर परीक्षण किया था, शक्ति वन न्यूक्लियर मिसाइल जो लॉन्च की थी पोखरण टेस्ट रेंज पर राजस्थान में, तो एक तो इसको याद किया जाता है क्योंकि ये जो है आपका ग्यारह से तेरह मई के बीच में ये पूरा किया गया था, ठीक है। इसको पोखरण सेकंड बोलते हैं। और पोखरण वन कब हुआ था? ये 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था और उस ऑपरेशन का नाम था स्माइलिंग बुद्धा। तो ये दोनों ही न्यूक्लियर टेस्ट थे। और जो ये वाला था शक्ति वन न्यूक्लियर मिसाइल परीक्षण जो था उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो किया गया था ग्यारह से तेरह मई के बीच में, इसमें इस ऑपरेशन को लीड किया था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी ने। और इसी दिन ग्यारह मई को ही नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी द्वारा जो डिजाइन किया गया था भारत का फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट हंसा थ्री, इसको भी टेस्ट किया गया था।
मैड्रिड ओपन पुरुष का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Alexander Zverev won Madrid Open men's title. Tennis की बात की जा रही है फ्रेंड्स यहाँ पर, और ये जो है अलेक्जेंडर जो है ये जर्मनी के हैं। इन्होंने मैटियो बेरेटिनी इनको हराया है जो कि इटली के हैं। बात करें अगर हम मेंस डबल्स की तो ये जीता है मार्शल ग्रेनोलर्स ने और होराइसियो जेबोलोस ने। तो इन दोनों ने ये मेंस डबल्स जीता है। मेंस डबल्स वैसे पूछा नहीं जाता है, पर फिर भी कई एक दो चांसेस मान लीजिए कि अगर पूछ ले जाए तो इसको आप याद रखना। पूछ भी लिया जाता है, ऐसा कहना भी सही नहीं है कि नहीं पूछा जाता है, ठीक है। किसी भी किसी भी चीज़ को मना नहीं कर सकते कि ये नहीं पूछा जाता है या ये पूछा जाता है, कुछ भी आ सकता है पेपर में, हमेशा इस तरह से पढ़ा कीजिए। Who won Madrid Open women's title? Madrid Open महिला का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, आर्यना सबालेंका। ये दो ऑप्शंस पिछले क्वेश्चन के ही रह गए, मैं चेंज करना भूल गया, इसके लिए क्षमा चाहूँगा फ्रेंड्स। तो ये जीता है आपका एरिना सबालेंका ने। जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो एरिना सबालेंका ये बेलारूस की है और इन्होंने किसे हट, किन्हें हराया है? एस्ले बार्टी को हराया है, ये ऑस्ट्रेलिया की है। इसी तरह से हम देख लेते हैं वीमेंस डबल फाइनल किसने जीता है? बारबोरा क्रेसिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा, इन्होंने जीता है। थोड़ा टफ है नाम बोलना, ठीक है। सेज रिपब्लिक की है ये, तो इन दोनों ने ये जीता है। आरबीआई द्वारा नए कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Jose J Kattoor has been appointed as new executive director by Reserve Bank of India. और इससे पहले ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बेंगलुरु रीजनल ऑफिस के डायरेक्टर थे। साथ ही अब ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में human resource management department, corporate strategy and budget department और राजभाषा डिपार्टमेंट को देखेंगे। अच्छा, आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि इकलौते एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं आरबीआई में, इनके अलावा भी बारह तेरह एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स और हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में। इस तरह से पूरा स्ट्रक्चर होता है जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं। सबसे पहले गवर्नर, फिर डिप्टी गवर्नर्स, फिर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, फिर प्रिंसिपल चीफ जनरल मैनेजर, फिर चीफ जनरल मैनेजर्स, फिर general managers, deputy general managers, assistant general managers, managers, assistant managers और सपोर्ट स्टाफ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल जो गवर्नर हैं ये शक्तिकांत दास हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, और चार डिप्टी गवर्नर्स हैं M K Jain, doctor M D Patra, Shri M R Rao और टी रवि शंकर।
आगे बढ़ते हैं। अप्रैल 2021 के लिए किस खिलाड़ी को ICC men's player of the month के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Babar Azam has been named as the ICC men's player of the month for April 2021। तो बाबर आजम जो है ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कैप्टन हैं और इनको अप्रैल 2020 के लिए ICC men's player of the month का मंथ के लिए अवार्ड के लिए चुना गया है। तो साउथ अफ्रीका के खिलाफ इन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, उसी के बूते इन्हें यहाँ पर चुना गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि बाबर आजम हाल ही में number one one day international batsman बने हैं और विराट कोहली जो कि 41 महीने से इस पोजीशन पर थे, नंबर वन ओडीआई बैट्समैन थे, तो इनको इन्होंने डिथ्रोन कर दिया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए हाल ही में बाबर आजम ने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ा है। कौन सा रिकॉर्ड तोड़ा है? इन्होंने टी ट्वेंटीज़ में 2000 रन सबसे फास्टेस्ट बनाए हैं। ठीक है, 2000 रन बनाए हैं सबसे फास्टेस्ट, 2000 रन्स। कनेक्टेड कॉमर्स शीर्षक नामक नाम से किसने एक रिपोर्ट जारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। सो नीति आयोग और मास्टर कार्ड ने मिलकर कनेक्टेड कॉमर्स इस शीर्ष वाली एक रिपोर्ट को जारी किया है। जानते हैं फ्रेंड्स इसके बारे में। तो देखिए इस रिपोर्ट में क्या है, इसमें इन्होंने ये चर्चा की है कि जो भारत में डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन है इसके आगे क्या-क्या चुनौतियां हैं और कुछ रिकमेंडेशंस भी दी हैं कि किस तरह से डिजिटल सर्विसेज को हर एक व्यक्ति तक पहुंचाया जाए। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे होंगे फाइनेंशियल इंक्लूजन, तो जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज को हर एक इंडिविजुअल तक पहुंचाया जाए, इसको बोलते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन। और जब आगे जुड़ जाता है डिजिटल, तो इसका मतलब डिजिटल तरीके से, जैसे कि अब बैंक, कुछ बैंक्स जो हैं ऑनलाइन भी अकाउंट खोल देते हैं अपनी साइट से, तो इस तरह से डिजिटल। और फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या होता है? बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज को हर एक व्यक्ति तक पहुँचाना। अच्छा, आपको बता दूं कि जो फाइनेंशियल इंक्लूजन का कंसेप्ट है ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने साल 2005 में इसको इंट्रोड्यूस किया था। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन में हम क्या-क्या चीज़ें कह सकते हैं, जैसे कि जीरो बैलेंस अकाउंट किसी का खोलना, मनी ट्रांसफ़र, ठीक है, और पेंशन भी इसमें आता है। जैसे कि आप इस तरह की जो स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जैसे प्रधानमंत्री जन धन योजना है, मुद्रा योजना है, स्टैंड अप इंडिया है, अटल पेंशन स्कीम है, सुकन्या समृद्धि योजना है, साथ ही जो लोन्स दिए जाते हैं और एटीएम्स प्रोवाइड कराए जाते हैं, ये सभी फ्रेंड्स फाइनेंशियल इंक्लूजन के अंतर्गत आते हैं। साथ ही आप ये भी जान लीजिए, बात हो रही है जब नीति आयोग की, तो चेयरमैन या चेयरपर्सन है नरेंद्र मोदी, वाइस चेयरमैन या चेयरपर्सन है डॉक्टर राजीव कुमार, सीईओ है अमिताभ कांत और 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। प्लानिंग कमीशन को इसने रिप्लेस किया था। मास्टर कार्ड की बात करें तो इसके प्रेसिडेंट एंड सीईओ हैं माइकल, ये हैं आपके माइकल मेबैक और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है अजय बंगा।
निम्नलिखित में से किसे ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option D. So IREDA has been conferred with Green Urja Award. IREDA का मतलब है Indian Renewable Energy Development Agency Limited. तो इसको ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया है किसके द्वारा? इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा। क्यों किया गया है? क्यों क्योंकि इन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी में काफ़ी अच्छा फाइनेंस किया है, फाइनेंस की सुविधाएं प्रोवाइड कराई हैं, साथ ही अपने प्रोजेक्ट्स भी इन्होंने लॉन्च किए हैं। ग्रीन एनर्जी फाइनेंसिंग का मतलब होता है जो रिन्यूएबल एनर्जी होती है उस तरह के प्रोजेक्ट्स बनाना, जैसे कि विंड एनर्जी हो गया और आपका सोलर एनर्जी हो गया, तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स बनाए जाते हैं। IREDA के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं प्रदीप कुमार दास। सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट की यहाँ पर बात हो रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अस्पतालों को कितनी राशि से अधिक नकद भुगतान स्वीकार करने की अनुमति दी है? तो इसका सही आंसर होगा option B. So government has allowed hospitals to accept cash payment in excess of rupees two lakh. Okay, so दो लाख से ज़्यादा का भी अब अमाउंट ये नकद में रिसीव कर सकते हैं जो हॉस्पिटल्स हैं। जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, हॉस्पिटल्स और नर्सिंग होम्स ये अब दो लाख या इससे ज़्यादा का पेमेंट कैश में एक्सेप्ट कर सकते हैं, ऐसा कहा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट ने। तो Central Board of Direct Tax ने इस रिगार्डिंग में एक जो है नोटिफिकेशन इशू किया है। देखिए अब तक क्या है, अब तक केवल दो लाख रुपए तक ही कैश पेमेंट एक्सेप्ट की जा सकती है। तो इस तरह का एक लॉ बनाया गया था, ठीक है। तो अब जो है सरकार ने कोविड नाइन्टीन की की सिचुएशन को देखते हुए अब दो लाख या इससे ज़्यादा का भी पेमेंट आप कैश में दे सकते हैं। बात हो रही है जब यहाँ पर सीबीडीटी की, तो इसके चेयरपर्सन भी जान लेते हैं, ये है Pramod Kumar Modi. FICCI ladies organisation की नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option D. So Ujjwala Singhania has been appointed as the national president of FICCI ladies organisation FLO, और 2021-22 के लिए इनको नियुक्त किया गया है। फिक्की की फुल फॉर्म होती है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, और साथ ही इसकी स्थापना 1927 में हुई थी, 1927 में हुई थी। प्रेसिडेंट हैं उदय शंकर और इसका हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। And FICCI is the largest and oldest apex business organisation in India. निम्नलिखित में से किसने वरिष्ठ नागरिकों के लिए कोवी वैन हेल्पलाइन शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Delhi police launched CoWIN helpline for senior citizens.
और ये हेल्पलाइन नंबर है। और इन्होंने इस, इस इसके तहत क्या सुविधा होगी कि कोई भी सीनियर सिटीजन जिसको किसी तरह की भी हेल्प चाहिए including any essential item, vaccination और मेडिसिन्स, तो उनको जो है ये सुविधा दिल्ली पुलिस की टीम प्रोवाइड कराएगी। बात हो रही है दिल्ली पुलिस की तो जान लेते हैं इसके कमिश्नर ऑफ जो कमिश्नर ऑफ दिल्ली पुलिस हैं ये हैं एस एन श्रीवास्तवा। और दिल्ली पुलिस का मोटो है शांति सेवा न्याय। और आपको बता दें कि जो दिल्ली पुलिस है ये ministry of home affairs government of India के तहत कार्य करती है। किस देश ने डेविड एटनबरो को अपना C O P twenty six people's advocate नामित किया है? इसका सही आंसर होगा option A. So United Kingdom has named David Attenborough as its C O P twenty six people's advocate. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, देखिए आपको बता दें कि जो ये C O P twenty six people's advocate ये चुना गया है डेविड एटनबर्ग को। किसके लिए? जो United Nations climate change summit होने वाली है ग्लासगो स्कॉटलैंड में। स्कॉटलैंड जो है ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है, अलग से एक कंट्री है लेकिन यूनाइटेड किंगडम का ये पार्ट है। तो यहाँ पर होगी ये United Nations climate change summit. कब होगी? इस साल नवंबर में होगी। तो इसके लिए C O P twenty six people's advocate चुना गया है डेविड एटनबर्ग को। और आपको बता दें कि इनका काम ये रहेगा कि ये बताना चाहेंगे सभी लीडर्स को कि जो क्लाइमेट की समस्या है, क्लाइमेट चेंज की जो समस्या है ये रियल है, इसको जो है सीरियसली लिया जाना चाहिए। इसी वजह से जो जी सेवन समिट होने वाली है कॉर्नवॉल यूनाइटेड किंगडम में, यहाँ पर भी ये जो भी लीडर्स आएंगे उनको एड्रेस करेंगे, संबोधित करेंगे। और आपको बता दें कि हाल ही में यूनाइटेड किंगडम ने इसी C O P twenty six summit के लिए जो प्रेसिडेंट चुने हैं ये हैं आलोक शर्मा। तो इस सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स जो समिट है इसके प्रेसिडेंट होंगे आलोक शर्मा। आर्थिक मामले विकास और किस बैंक ने संयुक्त रूप से सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग और डिजिटल टेक्नोलॉजीज के उपयोग पर एक आभासी संगोष्ठी का आयोजन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So department of economic affairs and new development bank jointly organised a virtual seminar on social infrastructure financing and use of digital technologies. इस तरह के क्वेश्चन में केवल इतना ही जानने के लिए सही रहता है कि किसने इस समिट को ऑर्गेनाइज किया है। अगर कोई थीम होता है तो हम थीम भी उस थीम भी उसके बारे में जान लेते हैं। साथ ही आपको ये भी जान लेना चाहिए जब इकोनॉमिक अफेयर्स की बात हो रही है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स की बात हो रही है, तो इसके सेक्रेटरी हैं अजय सेठ। और न्यू डेवलपमेंट बैंक की अगर बात करें तो प्रेसिडेंट है मार्कोस प्रेडो ट्रोएजो और हेडक्वार्टर है इसका शंघाई चाइना में।
अप्रैल 2021 के लिए किस खिलाड़ी को ICC women's player of the month के रूप में नामित किया गया है? तो आंसर होगा एलिसा हेली। तो जो ये एलिसा हेली हैं ये ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेटर हैं और इनको ICC women's player of the month for April 2021 चुना गया है। किस बेसिस पर? न्यूजीलैंड के खिलाफ इन्होंने हाल ही में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, तो उसी की वजह से इनको ये अवार्ड दिया गया है अप्रैल महीने के लिए। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा option D, international nurses day is celebrated every year on May 12। जानते हैं इसके बारे में। देखिए, जो इंटरनेशनल नर्सेज डे है ये 12 मई को मनाया जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि 12 मई को जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल्स हैं इनका बर्थ एनिवर्सरी होती है। अच्छा, इस बार जो थीम है ये क्या है? Nurses a voice to lead, और सब थीम भी है a vision for future health care. अब जान लेते हैं फ्लोरेंस के बारे में। देखिए, फ्लोरेंस को जो है लेडी विद द लैम्प कहा जाता है। कई बार एसएससी और रेलवे एग्जाम और जो स्टेट के वनडे एग्जाम्स होते हैं उनमें कई बार पूछा गया है कि लेडी विद द लैम्प के, के टाइटल से किसे जाना जाता है, तो आंसर होगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि इन्हें फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जो मॉडर्न नर्सिंग है इसकी ये फाउंडर रही हैं, फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग। देखिए, क्रीमियन वॉर जो हुआ था ये चला था आपका 1853 से 1856 के बीच। तो इसमें रशिया जो है, France, United Kingdom, Ottoman Empire, इन सभी की जो एक जो एक इनका जो गुट था इनसे हार गया था। तो इसी दौरान जो ये फ्लोरेंस हैं इन्होंने यहाँ पर ब्रिटिश और जो एलाइड सोल्जर्स हैं इनकी काफ़ी अच्छे से जो है इन्होंने सेवा की। जिसको भी चोट लगी थी उनको अच्छे से इन्होंने जो है मेडिसिन वगैरह प्रोवाइड कराई। तो इसीलिए इनको फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग के नाम से जाना जाता है। And she was the first to establish formal training for nurses. Nurses के लिए फॉर्मल ट्रेनिंग की शुरुआत भी इन्हीं के द्वारा की गई थी। और ये पहली वुमन है जिन्हें 1907 में ऑर्डर ऑफ मेरिट इस सम्मान से सम्मानित किया गया था। मूडीज़ के अलावा फिस्क मूडीज़ के अनुसार फिस्कल ईयर 22 के लिए भारत का जीडीपी पूर्वानुमान क्या है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए। सो क्या है? 9.3% है जो फोरकास्ट है। तो यहाँ पर मूडीज़ जो कि फाइनेंशियल सर्विस सर्विसेज प्रोवाइड कराती है, अमेरिका की एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, तो इसने कहा है कि भारत की जो फिस्कल ईयर 22 में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ये 9.3% रहेगी। इससे पहले इन्होंने 13.7% कहा था। तो जिस तरह से कोविड नाइन्टीन की जो सेकेंड वेव चल रही है उसके हिसाब को देखते हुए इन्होंने इसको 9.3% कर दिया है। अजंता नियोग किस राज्य की पहली महिला वित्त मंत्री बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Ajanta Neog has become the first women finance minister of Assam.
तो आसाम में पहली बार कोई महिला वित्त मंत्री नियुक्त की गई हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आसाम में नए चीफ मिनिस्टर बने हैं हिमंता विश्व शर्मा। तो इनका जो शपथ समारोह हुआ है, शपथ ग्रहण समारोह हुआ है, तो उसी में जो ये अजंता नियोग है इन्होंने भी अपनी शपथ ली है। ये गोलाघाट से एमएलए हैं, पहले कांग्रेस में थी। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए आसाम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी और कैपिटल है दिसपुर। आसाम से जुड़े अगर हम कुछ स्टैटिक जीके की बात करें जो कि आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये जानना चाहिए कि आसाम को पहले प्रगज्योतिषा या कामरूप नाम से भी जाना जाता था। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए ये है कि आसाम को land of red river and blue hills के नाम से भी जाना जाता है। ये एसएससी में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। साथ ही काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि वन हॉर्न इंडियन राइनोस के लिए जाना जाता है, Manas national park, Dibru Saikhowa national park, Orang national park और पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सभी आसाम में है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। साथ ही फ्रेंड्स ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कामाख्या टेम्पल ये आसाम में है। पहली बात तो यही है कि कहाँ पर है, आसाम में है, और ये किस हिल पर है, तो ये नीलाचल हिल पर है। ये भी इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि जो वैष्णो देवी टेम्पल है ये किस हिल पर है, ये कई बार रेलवेज और एसएससी में पूछा जा चुका है, ठीक है। और स्टेट्स के जो वनडे एग्जाम्स होते हैं उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि वैष्णो देवी टेम्पल जो है ये किस हिल पर है, ठीक है। तो ये त्रिकुटा हिल पर है। तो उसी की तरह ये भी क्वेश्चन बनाया गया है, कामाख्या टेम्पल जो आसाम में है ये किस हिल पर है, तो ये नीलाचल हिल पर है। आगे बढ़ते हैं। रामकरण वर्मा को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Ramkaran Verma has been appointed as the next ambassador of India to Central African Republic. और फ्रेंड्स अगर हम बात करें सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की तो कैपिटल है बांगुई और करेंसी है सेंट्रल अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। तो देखिए आप ये अफ्रीका देख रहे होंगे तो सेंट्रल अफ्रीका में ये है आपका सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। अच्छा, आप देख रहे हैं कि एक लैंडलॉक कंट्री है। लैंडलॉक कंट्री ऐसी कंट्री होती है जो कि हर ओर से किसी ना किसी कंट्री से घिरी हुई होती है और कोस्ट लाइन नहीं होती है। जैसे ये ये जितनी भी कंट्रीज आपको दिख रही है ये इनकी कोस्ट लाइन है, यानी कोस्ट पर स्थित है ये, ठीक है। ये मान यानी कि जो ओशन है इससे ये जुड़े हुए हैं। तो आप अगर इसको देखें तो इससे जो है कोई भी वाटर बॉडीज जुड़ी हुई नहीं है, इसका कोई भी रास्ता नहीं है ओशन से, ये चारों तरफ से किसी ना किसी कंट्री से जुड़ी हुई है, इसलिए इसको बोलते हैं लैंड लॉक कंट्री। इस तरह की कंट्रीज़ को लैंड लॉक कंट्रीज़ बोल सकते हैं। और भी आप देख सकते हैं कई सारी कंट्रीज़ हैं यहाँ पर। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट लैंड लॉक कंट्री कौन सी है, तो वो है कजाकिस्तान। इसको आप नोट कर लीजिएगा।
निम्नलिखित में से किसने मिशन हौसला लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Uttarakhand police launched mission Hausla. तो कोविड नाइन्टीन मरीजों को ऑक्सीजन और bed, ventilators and plasma provide कराया जा सके, इसलिए उत्तराखंड पुलिस ने मिशन हौसला इसको लॉन्च किया है। और जो उत्तराखंड के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं ये हैं अशोक कुमार। साथ ही हमने हाल ही में ये पढ़ा था कि दिल्ली पुलिस ने कोवी वैन हेल्पलाइन ये लॉन्च किया है सीनियर सिटीजन्स के लिए। तो दोनों आप याद रखिएगा, दिल्ली पुलिस ने लॉन्च किया है कोवी वैन हेल्पलाइन और उत्तराखंड पुलिस ने लॉन्च किया है मिशन हौसला। आगे बढ़ते हैं, National Asset Reconstruction Company Limited यानी एन ए आर सी एल के सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Padma Kumar M Nair has been appointed as the CEO of National Asset Reconstruction Company Limited N A R C L. जानते हैं इस पूरी न्यूज़ के बारे में तो देखिए, जो पद्म कुमार एम नायर हैं ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में स्ट्रेस्ड असेट्स के चीफ जनरल मैनेजर हैं और इनको जो है एन ए आर सी एल का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया है। आपको बता दें कि जो ये नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है इसको आप बैड बैंक भी कह सकते हैं और ये अगले महीने जून 2021 में ऑपरेशनल हो जाएगा। इसकी घोषणा हमारे जो वित्त मंत्री हैं इन्होंने बजट के दौरान की थी। और आपको बता दें कि जो ये नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है ये जो भी मान लीजिए जो भी लोन है तो उसकी वैल्यू जो भी जो भी उसकी वैल्यू है तो उसका 15% ये कैश में देगा और 85% ये गवर्नमेंट गारंटीड सिक्योरिटी रिसिप्ट के रूप में जो है प्रोवाइड कराएगा। और ये मैंने आपको बता दिया है कि ये एस बी आई में काम कर रहे हैं। और साथ ही फ्रेंड्स आपको ये जानना चाहिए, देखिए जो ये एन ए आर सी एल है, जो एन ए आर सी एल है इसको जो है बैंकों और वित्तीय संस्थाओं के बैड लोन्स के सिचुएशन को जो है उसके सॉल्यूशन जो है उसके लिए बनाया जा रहा है। आपको बता दें कि बैड बैंक्स क्या होते हैं। देखिए, जो बैंकों में फंसे हुए कर्ज या संपत्ति को टेक ओवर करना और उनका समाधान करने वाले जो वित्तीय संस्थान होते हैं, ठीक है, उनको बैड बैंक कहा जाता है। ठीक है, तो ये उस तरह के बैंक नहीं होते जैसे कि हम कस्टमर जाते हैं, ठीक है, जिसमें कि हम मनी डिपॉजिट कर सकते हैं या निकाल सकते हैं। ठीक है, लास्ट में केवल बैंक लगा है। तो जो भी देखिए बैंकों का जो कर्ज फंसा हुआ था या संपत्ति कोई इस तरह की होती है तो उसको ये टेक ओवर कर लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह का समाधान ये करते हैं। आगे बढ़ते हैं, के आर गौरी अम्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस राज्य की पहली राजस्व मंत्री थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. K R Gauri Amma who passed away recently was the first revenue minister of Kerala. जानते हैं इस पूरी खबर के बारे में तो देखिए ये कम्युनिस्ट, ये सीनियर मोस्ट कम्युनिस्ट लीडर थी, ठीक है, 101 साल की थी और इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो केरल में जो फर्स्ट इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसमें ये रेवेन्यू मिनिस्टर थी। या नाम याद रखिएगा के आर गौरी अम्मा। पार्टी पूछी जाए तो पार्टी है सी पी I am.
और जैसा कि लिखा है last surviving member of the first Kerala government ये रही है। तो फर्स्ट केरल गवर्नमेंट जो है ईएमएस कैबिनेट यहाँ पर लिखा है उन्नीस सौ सत्तावन में, जानेंगे इनके बारे में। देखिए आप ये जान लीजिए कि केरल में जो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ उनसठ तक, 1957 से 1959 तक, ठीक है, इनका नाम था इलमकुलम मनक्कल संकरन नंबूदरी पाद, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूँ, जब यहाँ पर इनका नाम आ ही गया है तो मेरे फादर जो है एक बार जब इंटरव्यू देने गए थे तो उनसे ये पूछा गया था कि आपने केरल के सीएम का नाम सुना होगा ईएमएस, क्योंकि ईएमएस नाम से इनको जानते थे। तो इंटरव्यू में पूछ लिया गया था मेरे फादर से कि इनकी, इनका पूरा नाम बताइए, ठीक है। खैर उनको पता था। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कभी-कभी, जिनके हम शॉर्ट नाम ही सुनते हैं उनके पूरे नाम भी पूछ ले जाते हैं। जैसे एपीजे अब्दुल कलाम का नाम कई बार इंटरव्यूज़ में पूछा गया है, ठीक है, कि उनका पूरा नाम क्या था। तो इस तरह से ही पूछ ले जाते हैं, तो आपको इस पर भी ध्यान देना चाहिए। केरल की बात करें तो चीफ मिनिस्टर है पिनराई विजयन और गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। निम्नलिखित में से किसने भारत में कोविड नाइन्टीन संकट के समाधान में मदद के लिए 15 मिलियन यूएस डॉलर का डोनेशन दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Twitter has donated 15 million US dollar to help address the COVID nineteen crisis in India. और ट्विटर ने ये किसके थ्रू दिया है? जो तीन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक तो केयर, दूसरा है एड इंडिया, तीसरा है सेवा इंटरनेशनल यूएसए, इनको ये डोनेशन दी जाएगी। ट्विटर की बात करें तो इसके को फाउंडर और प्रेजेंट सीईओ हैं जैक डोर्से, हेडक्वार्टर है यूनाइटेड स्टेट्स में। New York City International Film Festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही आंसर होगा option C. So Anupam Kher won the best actor award at the New York City International Film Festival. और किस मूवी के लिए मिला है? ये एक शॉर्ट फिल्म है हैप्पी बर्थडे, तो इसके लिए इन्हें ये अवार्ड मिला है बेस्ट एक्टर का। और जो ये मूवी है, शॉर्ट फिल्म है जो ये हैप्पी बर्थडे, इसको डायरेक्ट किया है प्रसाद कदम ने। 2022 में कौन सा space startup Doge one mission to the moon launch करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So SpaceX will launch the Doge one mission to the moon in 2021। जानते हैं इसके बारे में। देखिए <clears throat> तो स्पेस एक्स जो है ये डोजी वन नामक एक उपग्रह लॉन्च करेगा। कुछ लोग इसको अलग-अलग नाम से बोलते हैं, कोई डोगी बोलता है, कोई डोज बोलता है, कोई डोजी बोलता है, ठीक है।
तो स्पेस एक्स का फाल्कन 9 रॉकेट है, इससे इसको ये लॉन्च करेगा। और इसकी जो भी जो पेमेंट है उसको ये डॉजी कॉइन, ये एक डिजिटल करेंसी है, इसके थ्रू इसको एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, तो इसमें पेमेंट एक्सेप्ट करेगा। आपको बता दें ये फोर्थ लार्जेस्ट डिजिटल करेंसी है और आईबीएम के इंजीनियर्स द्वारा बनाई गई है। और इस मिशन को ये 2022 में लॉन्च करने वाला है। तो स्पेस एक्स की बात करें तो स्पेस एक्स के जो सीईओ हैं ये हैं एलन मस्क। और क्या क्या हैं ये देखिए, स्पेस एक्स के सीईओ हैं, टेस्ला के सीईओ हैं, द बोरिंग कंपनी और एक्स डॉट कॉम के फाउंडर हैं, साथ ही न्यूरालिंक, ओपन ए आई, जिप टू इसके को फाउंडर हैं और सोलर सिटी के भी चेयरमैन हैं। तो ये सभी जो है इन्हीं के द्वारा जो है स्थापित किए गए हैं। साथ ही फ्रेंड्स देखिए स्पेस एक्स हाल ही में इसलिए भी न्यूज़ में था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। देखिए नासा और स्पेस एक्स ने मिलकर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर जो है 4 एस्ट्रोनॉट्स लॉन्च किए थे हाल ही में। ठीक है, किस मिशन के अंतर्गत? कमर्शियल क्रू प्रोग्राम के अंतर्गत। और इस मिशन को कहा गया है क्रू 2। तो याद रखिएगा क्रू 2। नासा ने किसके साथ मिलकर? स्पेस एक्स के साथ मिलकर इसको लॉन्च किया है। और इसमें जो है 4 एस्ट्रोनॉट्स जो हैं सेंड किए गए हैं, 2 तो नासा के हैं, एक जापान के हैं और एक यूरोपियन स्पेस एजेंसी के हैं। और अब ये जो नासा के एस्ट्रोनॉट्स हैं जो कि क्रू 2 मिशन के तहत भेजे गए हैं, ये जो पहले से एक्सपीडिशन 65 के जो मेंबर्स हैं, ठीक है, उसमें भी नासा के एस्ट्रोनॉट्स हैं, तो उनके साथ मिलकर ये यहाँ पर लो अर्थ ऑर्बिट में एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। वी चंद्रशेखर जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे? सही आंसर होगा ऑप्शन डी। तो V Chandrasekhar who passed away recently was associated with table tennis और इनका जो है कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है। अर्जुन अवार्ड भी इन्होंने जीता हुआ था, ये याद रखिएगा। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो इसका सही आंसर होगा option D. So Shakuntala Harak Singh Thilsted won World Food Prize 2021। तो इंडियन ओरिजिन महिला हैं ये, इन्होंने जीता है। किसके द्वारा दिया जाता है ये पुरस्कार? वर्ल्ड फूड प्राइज फाउंडेशन के द्वारा ये दिया जाता है। तो ये जो है ग्लोबल न्यूट्रिशन एक्सपर्ट हैं और इन्हें 2021 का वर्ल्ड फूड प्राइज दिया गया है। Renewable energy market update report किस एजेंसी द्वारा जारी की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So renewable energy market update 2021 report has been released by IEA यानी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी।
जानते हैं इसके बारे में। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने रिन्यूएबल एनर्जी मार्केट अपडेट 2021 रिपोर्ट को जारी किया है और इसमें इसने कहा है कि 2019 के बाद से भारत में जो है रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी एडिशन यानी रिन्यूएबल एनर्जी का उत्पादन, ठीक है, ये 50% तक कम हुआ है कोविड नाइन्टीन के कारण। जबकि इसने कहा है कि ग्लोबली अगर हम बात ग्लोबली अगर हम देखें तो ये एडिशन 45 प्रति, प्रतिशत तक बढ़ा है, ठीक है, 55% बढ़ा है, रिन्यूएबल कैपेसिटी एडिशन 55% बढ़ा है अगर हम ग्लोबली बात करें। इंडिया में तो इन्होंने कहा है कि डिक्लाइन हुआ है 50% से, लेकिन ग्लोबली अगर हम ओवरऑल देखें तो फिफ्टी, फोर्टी फाइव परसेंट बढ़ा है 2020 में और 280 गीगावाट हो गया है। इस तरह की रिपोर्ट्स फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, इस तरह के डेटा को आप स्किप मत किया कीजिए। और अगर हम आईईए की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। स्टारकॉम के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Niti Kumar has been appointed as the chief operating officer COO of Starcom. और आपको बता दें कि स्टारकॉम इंडिया के सीईओ हैं राठी गंगप्पा। और फ्रेंड्स जो ये स्टारकॉम है ये एक इंटरनेशनल मीडिया नेटवर्क है जिसका हेडक्वार्टर्स शिकागो यूनाइटेड स्टेट्स में है। निम्नलिखित में से कौन प्रबंधन के तहत परिसंपत्ति के मामले में दूसरा सबसे बड़ा फंड हाउस बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So ICICI Prudential Mutual Fund has become the second largest fund house in terms of asset under management. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ICICI Prudential Mutual Fund has pipped HDFC Mutual Fund as the second largest house in terms of asset under management. ये टर्म आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, पिप्ड। पिप्ड का मतलब होता है स्मॉल मार्जिन से किसी को पीछे छोड़ देना। जैसे आप अगर स्पोर्ट्स न्यूज़ देखें तो उसमें ज़्यादातर दिखता है ये शब्द कि विराट कोहली पिप्ड सचिन तेंदुलकर या फिर बाबर आजम पिप्ड विराट कोहली। तो पिप्ड का मतलब होता है किसी को पीछे छोड़ देना स्मॉल मार्जिन से। अच्छा, जब यहाँ पर इस क्वेश्चन की बात हो ही रही है म्यूचुअल फंड से रिलेटेड, तो ये जान लेते हैं कि स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट और म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट, इन दोनों में क्या अंतर है। एक सिंपल से एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए मैं देहरादून से दिल्ली जाना चाहता हूँ, मेरे पास दो ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन ये है कि मेरे पास अपनी कार है, मैं जानता हूँ कि किस तरह से ड्राइव करना है और कौन सा रास्ता मुझे लेना है। दूसरा ऑप्शन ये है कि ना तो मेरे पास कार है, ना ही मेरे पास कोई ड्राइवर है, आ, मतलब ड्राइवर है, मैं ये नहीं जानता कि किस तरह से मुझे जाना है, कौन सा मुझे रास्ता लेना है। तो मैं क्या करूँगा, एक ड्राइवर हायर करूँगा या फिर आप कह सकते हैं कि किसी प्रोफेशनल को हायर करूँगा जो कि मुझे देहरादून से दिल्ली तक छोड़ देगा। तो यही अंतर है स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट में और म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट में। अगर आप जानते हैं अपने डिसीजंस लेना कि किस तरह से आप इन्वेस्ट करें तो आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं खुद से। लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं कि किस तरह से इन्वेस्ट किया जाए और क्या-क्या गाइडलाइंस होती हैं जो आपको फॉलो करनी होती है इन्वेस्टमेंट के लिए, तो आप म्यूचुअल फंड्स का सहारा लेते हैं। तो म्यूचुअल फंड्स कंपनीज जो होती हैं ये क्या करती हैं, अलग अलग लोगों से, किसी से सौ रुपये ले लिए, किसी से दो सौ रुपये ले लिए, तो इस तरह से मनी कलेक्ट करती हैं और उसको री इन्वेस्ट करती हैं अलग अलग इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ में, जैसे कि स्टॉक मार्केट में या फिर बॉन्ड्स में। तो अगर सिंपल से कहें कि अगर आप जानते हैं कि किस तरह से इन्वेस्ट करना है तो आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अगर आप नहीं जानते कि किस तरह से स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो आप म्यूचुअल फंड का सहारा लेते हैं। साथ ही म्यूचुअल फंड में जो है स्टॉक मार्केट से थोड़ा कम रिस्क होता है, लेकिन एफडीज़ के मुकाबले ज़्यादा रिस्क होता है। साथ ही इसका इस क्वेश्चन में अगर हम बात करें तो एसबीआई म्यूचुअल फंड ये पहले नंबर पर है, ठीक है, ये लार्जेस्ट फंड हाउस है in terms of asset under management. और फोर्थ नंबर पर है Aditya Birla Sun Life mutual fund. आगे बढ़ते हैं, के राघोथमैन जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस केस के मुख्य जांच अधिकारी थे? तो इसका सही आ, सही आंसर होगा option B. So K Ragothaman who passed away recently was the chief investigation officer of Rajiv Gandhi assassination case. Friends ये स्पेलिंग आप याद रखिएगा एसेसिनेशन की, ये कई बार एसएससी और अलग अलग एग्जाम से पूछ लिया जाता है, जिनमें कि आपको बताना होता है, चार ऑप्शन दिए रहते हैं कि कौन सी स्पेलिंग सही है, तो इसको याद रखिएगा। अच्छा, अब जानते हैं, देखिए ये रिटायर्ड सीबीआई ऑफिसर थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये राजीव गांधी एसेसिनेशन केस में चीफ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे, यानी कि जो राजीव गांधी की हत्या हुई थी उसमें ये इंक्वायरी कर रहे थे। और इनको पुलिस मेडल और प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है। इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, conspiracy to kill Rajiv Gandhi. तो देखिए राजीव गांधी के साथ क्या हुआ था कि ये श्री पेरुम्बुदूर लोकसभा कांग्रेस, एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी है यहाँ पर आपकी चेन्नई तमिलनाडु में, तो यहाँ पर ये एक कैंडिडेट के लिए प्रचार करने गए हुए थे। तो एक वुमेन जिनका नाम था तेनमोजी राजारत्नम, तो ये आई राजीव गांधी के पास और इनके पैर छूने लगी। तभी इन्होंने एक जो बेल्ट बांधी हुई थी जिसमें कि काफ़ी सारा आरडीएक्स था, वो एकदम से ब्लास्ट कर गई और राजीव गांधी की जो है मृत्यु हो गई। हाल ही में भारत स्विस वित्तीय वार्ता के किस संस्करण का आयोजन किया गया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो fourth edition of India Swiss financial dialogue was held recently. ये आप याद रखिएगा, स्विट्जरलैंड का फ्लैग है, देख रहे हैं आपकी रेड बैनर पर वाइट कलर का क्रॉस बना हुआ है। तो fourth India Swiss financial dialogue was held recently और भारत की तरफ से जो हमारे इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी हैं अजय सेठ, इन्होंने लीड किया।
साथ ही फ्रेंड्स आपको बता दें कि स्विट्ज़रलैंड जो है ये लैंडलॉक कंट्री है। फ्रेंड्स ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक दो एग्जाम में देखा गया है कि स्विट्ज़रलैंड भी आपके ऑप्शन में रहता है, पूछा जाता है कि कौन सी इनमें से लैंडलॉक कंट्री नहीं है। बैंक के एग्जाम में तो इस तरह से नहीं पूछा जाता, पर और जो एग्जाम होते हैं जिनमें जनरल अवेयरनेस काफ़ी और अच्छे लेवल की पूछी जाती है, बैंक से हटकर पूछी जाती है, उनमें पूछ लिया जाता है। तो आप देख रहे होंगे स्विट्ज़रलैंड अलग अलग कंट्रीज से घिरा हुआ है, कहीं पर भी इसकी कोस्ट लाइन नहीं है या फिर ये ओशन से कहीं पर कनेक्ट नहीं है, तो इस तरह की कंट्रीज़ लोकलैंड कंट्रीज़ बोली जाती हैं। तो कहीं भी ये वाटर बॉडी से कनेक्ट नहीं है, तो इसलिए ये लैंडलॉक कंट्री है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यूनाइटेड नेशन का ऑफिस भी है जेनेवा में और इस बिल्डिंग को बोलते हैं पैलेस ऑफ नेशंस। अच्छा, ये हमारे मार्च के Current Affairs की पीडीएफ में से मैंने कटिंग ली है, तो इसमें सही ऑर्गेनाइजेशन जिनका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है ये लिस्ट दी गई है। U N H R C, W H O, I L O, I T U, U N H C R, W T O, W I P O, B I S, इस तरह से यहाँ पर भी ये सभी हैं। तो इनकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, रिवाइज करने के लिए आपके लिए काफ़ी ईजी रहेगा। आगे बढ़ते हैं। किस देश के क्रिकेटर बी जे वॉटलिंग ने संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So New Zealand's cricketer B J Watling has announced retirement. अच्छा, ये आप हेडलाइन देख रहे होंगे, B J Watling the quintessential New Zealand New Zealander and the best at what he does. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वर्ड लिखा है क्विंट एसेंशियल, इसका मतलब होता है कि अल्टीमेट, किसी चीज़ का परफेक्ट एग्जाम्पल होना। तो ये जो है न्यूजीलैंड क्रिकेट का एक परफेक्ट एग्जाम्पल यहाँ पर कहा गया है, अल्टीमेट इनको विकेट कीपर बैट्समैन बताया गया है। तो ये वर्ड है, ये वाला भी आपका एसएससी और बैंक एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, ये याद रखिएगा। सिनोनिम्स इसके ज़्यादातर पूछे जाते हैं या फिर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी पूछ लिया जाता है ये सब। दूसरी हेडलाइन आप देखिए, headline BJ Watling announces retirement from all forms of cricket to hang his boots after the England tour. तो हैंग हिज बूट्स, तो हैंग वंस बूट्स का मतलब होता है अगर आप अपने बूट्स हैंग कर रहे हैं इसका मतलब आप रिटायर हो रहे हैं। ये आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस में पूछा जाता है एसएससी एग्जाम्स में ज़्यादातर। तो याद रखिएगा हैंग बूट्स का मतलब होता है आप रिटायर हो रहे हैं, ठीक है, संन्यास ले रहे हैं। तो ये न्यूजीलैंड क्रिकेट के विकेट कीपर बैट्समैन हैं और हाल ही में जो इंग्लैंड के साथ इनका क्रिकेट सीरीज होने वाली है उसके बाद ये संन्यास ले लेंगे। मतंग सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Matang Singh who passed away recently was associated with politics. किस तरह से जुड़े हुए थे पॉलिटिक्स थे? तो एक तो ये फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर थे और कांग्रेस के लीडर थे। कोविड नाइन्टीन की वजह से इनकी मृत्यु हो गई है और उन्नीस सौ चौरानवे से 1994 से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक 1998 तक ये union minister of state in parliamentary affairs ये रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि 31 जनवरी 2015 को इन्हें सीबीआई द्वारा अरेस्ट भी किया गया था, जो शारदा चिट फंड स्कैम है इसके तहत।
होमेंग बारगोहिन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पेशे से जुड़े हुए थे? तो सही आंसर होगा option D, A and C, यानी ये ऑथर थे और जर्नलिस्ट थे। तो ये भी, इनकी भी हाल ही में जो है मृत्यु हो गई है। और इनके बारे में ये जानना आपके लिए ज़रूरी है कि दो आप जो न्यूज़पेपर या पत्रिका कह सकते हैं, अमर आसोम और नियोमिया वार्ता, इन दोनों की एडिटर इन चीफ रहे हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Ramesh Powar is the new head coach of Indian women's cricket team. तो ये जो है डब्ल्यू वी रमन, इनको अब रिप्लेस करेंगे, ठीक है। हाँ, इन्होंने भी इंटरव्यू दिया था हालांकि, लेकिन चुना किसे गया है? रमेश पवार को। और किस कमेटी द्वारा चुना गया है? Madan Lal cricket as advisory committee के द्वारा। डब्ल्यू वी रमन से पहले भी रमेश पवार थे, लेकिन जो इंडियन क्रिकेटर हैं मिथाली राज, तो इनके साथ इनकी एक अनबन के कारण इन्हें ड्रॉप कर दिया गया था, इन्हें हटा दिया गया था, क्योंकि एक वर्ल्ड कप सेमीफाइनल जो खेला गया था इंग्लैंड के खिलाफ, तो उसमें मिथाली राज को टीम से बाहर कर दिया गया था। तो उसी को लेकर मिथाली राज ने कहा था कि ये टीम में जो है बायस्ड हैं, खिलाड़ियों के साथ भेदभाव करते हैं, तो इस वजह से इनको हटा दिया गया था और डब्ल्यू वी रमन ने इनको रिप्लेस किया था। किस सोशल मीडिया नेटवर्क ने एक नया टिप जार फीचर लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Twitter has launched a new tip jar feature. जानते हैं इसके बारे में, देखिए ट्विटर ने एक अपना payment feature Twitter tip jar के नाम से लॉन्च किया है और ये ट्विटर का जो टिप जार है ये ठीक उसी तरह काम करेगा जैसे कि पेपल, पैट्रियन आदि जैसे डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म काम करते हैं। और लेकिन इसके बाद ये है कि ये जो ट्विटर टिप जार फीचर है ये फ़िलहाल चुनिंदा यूजर्स के लिए ही है। इस फीचर का इस्तेमाल फ़िलहाल सिर्फ वही यूजर कर सकते हैं जो अंग्रेजी में ट्वीट करते हैं। साथ ही ट्विटर किस लिए सुर्खियों में रहा, तो भारत को कोविड रिलीफ के लिए, यानी कोविड में जो सहायता के लिए Twitter 15 million US dollar donate करेगा। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार 2021 का वैश्विक आर्थिक विकास पूर्वानुमान क्या है? सही आंसर होगा option B. So as per the United Nations, जो global economic growth forecast for 2021 is 5.4%। जानते हैं इसके बारे में, तो यूनाइटेड नेशंस ने कहा है कि जो ग्लोबल इकोनॉमिक फोरकास्ट रहेगा 2021 के लिए, यानी कि जो पूरे विश्व की जो जीडीपी है वो 5.4% से ग्रो करेगी, जो कि इस सिचुएशन को देखते हुए काफ़ी अच्छी भी है, क्योंकि चाइनीज़ और यूएस इकोनॉमी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, इसी के बेसिस पर इसने ये प्रिडिक्शन दी है। और 2022 के इसने कहा है कि 2022 में 4.7% से ग्रो करेगा, लेकिन आईएमएफ ने कहा है कि 4.4% से ग्रो करेगा। तो दोनों एजेंसीज के आप याद रखना। और आईएमएफ ने ये कहा है कि 2021 के लिए 6% से ग्रो करेगा।
और आपको बता दें, ये रिपोर्ट आप याद रखिएगा, world economic situation and prospects, तो इसको भी यूनाइटेड नेशंस द्वारा जारी किया जाता है, world economic situation and prospects report. Nomura के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था 2021-22 में कितने प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। सो 10.8% से ग्रो करेगी, ऐसा कहा है जापानीज ब्रोकरेज फर्म नोमुरा ने। तो पहले इन्होंने 12.6% कहा था, लेकिन वही जो सेकंड वेव चल रही है कोविड की, उसके कारण सभी एजेंसी ज़्यादातर इसको जो है कम कर दे रही हैं, घटा दे रही हैं, तो 10.8% कहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये तो ऊपर नीचे चलता ही रहता है। जब भी आपका एग्ज़ाम होगा एस बी आई क्लर्क का या फिर और कोई बैंक का एग्ज़ाम होगा, तो उससे पहले एक फुली डेडिकेटेड वीडियो इसी पर बना लेंगे जो कि लेटेस्ट होगी, एक हफ्ते पहले की जो भी इस तरह के प्रेडिक्शंस होंगी उनका एक वीडियो बना लेंगे, ठीक है। अभी तो क्योंकि ये ऊपर नीचे होता रहेगा। विदेश मंत्रालय में सचिव वेस्ट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C, Reenat Sandhu has been appointed as secretary west in the ministry of external affairs. तो इनको रीनत संधू को secretary west ministry of external affairs में अपॉइंट किया गया है और ये विकास स्वरूप की जगह लेंगी, यानी इनको रिप्लेस करेंगे क्योंकि ये जो है अब रिटायर होने वाले हैं 30 जून को। किस कंपनी ने हाल ही में यूरोपीय संघ के खिलाफ एक अदालती लड़ाई जीती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C, Amazon has recently won a court battle against the European Union. क्या है मामला, देखिए देख लेते हैं। तो यूरो देखिए यूरोपियन कमीशन ने 250 मिलियन यूरोस कहा था अमेजॉन को कि आप लग्जमबर्ग को एज ए टैक्स आप वापस कीजिए, ठीक है। अच्छा, तो अब अमेजॉन ने इसके खिलाफ अपील की थी। तो कहाँ पर अपील की थी? जो यूरोपियन यूनियन के जनरल कोर्ट है यहाँ पर अपील की थी। लेकिन यूरोपियन यूनियन के जनरल कोर्ट ने यह कहा है कि यूरोपियन कमीशन ने इस तरह का कोई भी प्रूफ प्रोवाइड नहीं करा है जिसमें ऐसा कहा गया है कि अमेजॉन को जो है छूट दी गई थी टैक्स देने के लिए लग्जमबर्ग के द्वारा। तो इस तरह का कोई भी सबूत पेश नहीं किया गया है, इसलिए ये मामला जो है खारिज किया जाता है। विश्व के किस देश में अधिकांश शहर पर्यावरणीय जोखिमों की दृष्टि से संवेदनशील हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option E A. So India has most cities in the world vulnerable to environmental risk, यानी सबसे ज़्यादा पर्यावरण जोखिम जहाँ पर देखे जा सकते हैं उन कंट्रीज़ में, उनमें सबसे ज़्यादा सिटीज़ भारत में है। आप ये देख भी सकते हैं 43 of 100 India has most cities in the world vulnerable to environmental risks.
तो जानते हैं, देखिए ये रिपोर्ट पहले तो ये जान लीजिए किसके द्वारा दी गई है। तो एक रिसर्च फर्म है वेरिस्क मैपलक्रॉफ्ट, इसके द्वारा ये रिपोर्ट दी गई है। तो इसमें ये कहा गया है कि जो हंड्रेड मोस्ट वल्नरेबल सिटीज़ हैं इन्वायरमेंट के कारण, इन्वायरमेंट की वजह से, तो उनमें निन्यानवे नाइन्टी नाइन तो एशिया में ही हैं और इनमें से भी जो सैंतीस हैं वो चाइना में है और तिरालीस यानी फोर्टी थ्री इंडिया में है। और आपको पता होगा कि चाइना वर्ल्ड का biggest green house gases emitter है और भारत इसमें तीसरे नंबर पर है, दूसरे नंबर पर यूएस है। और बाकी इस रिपोर्ट में क्या देखने वाला है, हाँ तो ये है इसमें। फिर आप ये देख सकते हैं कि जकार्ता जो कि इंडोनेशिया की कैपिटल है, ये सबसे ज़्यादा रिस्क वाली सिटी बताई गई है इस इंडेक्स में। इस तरह से आप देख सकते हैं। देखिए Asia, Americas, Middle East and North Africa, Africa और यूरोप एंड सेंट्रल एशिया में अलग अलग सिटीज़ बताई गई हैं। तो एशिया में आप देखिए कि मोर रिस्की में जकार्ता यहाँ पर है, फिर उससे पीछे थोड़ा सा दिल्ली है। सेफ में ऑकलैंड दिया हुआ है न्यूजीलैंड का। अमेरिका में बात करें तो लीमा दिया हुआ है, हैं। और इधर बात करें हम मिडल ईस्ट में अगर हम आ जाएं तो जेदा सऊदी अरेबिया, और अफ्रीका में बात करें तो लागोस नाइजीरिया, ये थोड़ा रिस्की है। और यूरोप एंड सेंट्रल एशिया में यहाँ पर नापोली या फिर नेपल्स आप कह सकते हैं, ये इटली में है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Lod and Tel Aviv cities are in which country? Israel. Mount Sinabung is located in which country? Indonesia. N Rangaswamy is the chief minister of which state और UT? Puducherry. Synagogue is the place of worship of which religion? Judaism. Who has been elected as the leader of opposition in the West Bank West Bengal Assembly? Suvendu Adhikari. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने, कई एस्पिरेंट्स ने पांचों क्वेश्चंस के आंसर काफ़ी अच्छे से दिए हैं। अब देख लेते हैं आज के assignment questions. Who is the new administrator of NASA? इसको हम MCQs फॉर्मेट में भी कर चुके हैं पहले। Doctor Lotay Tshering is the prime minister of which country? Fire temple is the place of worship of which religion? Iron Dome air defence system is used by which country? Veer Bhoomi और land of brave is a memorial of which Indian leader? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें जरूर बताया कीजिए। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.